ग्रेट। सो सबसे पहले दोस्तों आप सब लोगों को मेरा नमस्कार। और आज मैं आपको एक ऐसा प्रोजेक्ट के बारे में बताने वाला हूं जो नो ई कॉमर्स की दुनिया में एक एक ना एक तहलका लाने वाला है, एक एक सुनामी लाने वाला है। और वो ई कॉमर्स के प्रोजेक्ट को बताने से पहले उसका हमने हमने मोटो रखा है हैप्पी अर्निंग वाइल स्पेंडिंग। इसका मतलब यह है कि आज के बाद आप जो भी अपने ऊपर स्पेंड करने वाले हो उसके ऊपर आपको लाइफ टाइम की इनकम आने वाली है और आपके जाने के बाद आपके नेक्स्ट जनरेशन को इनकम पास ऑन होने वाली है। लेकिन ये इनकम को बताने से पहले या फिर ये प्रोजेक्ट क्या है इसको बताने से पहले let me मुझे आपको कुछ खासियत बतानी है इस प्रोजेक्ट के बारे में, ताकि आपको पता चले कि आपके ना आपके जो थॉट प्रोसेस है वो आपके चेंज हो, कोई परसेप्शन आपका नहीं हो इस प्रोजेक्ट के ऊपर। ये प्रोजेक्ट आता है एब्सोल्युटली जीरो इन्वेस्टमेंट, क्योंकि ये कोई मल्टी लेवल मार्केटिंग नहीं है, तो ये अपने दिमाग से आप निकाल दो। दूसरी चीज ये आती है जीरो इन्वेस्टमेंट, मतलब आपके जेब से एक पैसा किसी को देना नहीं है, ना ही किसी के जेब से एक पैसा आपको लेना है, पहली चीज। दूसरी जीरो लायबिलिटी, मतलब आपके संबंध किसी के साथ खराब होने वाले नहीं है, ना ही आपके पड़ोसी के साथ, आपके रिश्तेदारों के साथ, आपके दोस्तों के साथ, आपके पुलिस के साथ। जीरो लायबिलिटी और absolutely zero risk. Zero risk का मतलब है कि आप बैंकरप्ट नहीं होगे या फिर नो कोई आपके दरवाजे के सामने रात सब सवेरे कोई दरवाजे के सामने खड़े हो कि ये नहीं पूछेगा भैया मेरे पैसे कहाँ हैं। वेरी इंपॉर्टेंट। और ये हंड्रेड परसेंट ई कॉमर्स का प्लेटफॉर्म है एंड हंड्रेड परसेंट ये लीगल प्लेटफॉर्म है, एक लीगल एप्लीकेशन है, ठीक है। लेकिन ये बताने से पहले मुझे आप सब लोगों को एक बात पूछनी है कि आज हम जब हमारी पढ़ाई खत्म करते हैं और जब हम नो जब हम ना इनकम की तरफ दौड़ते हैं कि भैया हमारा अभी हमें नो फाइनेंशियली हमें फ्री होना है, फाइनेंशियल हमें एक अपने पैरों पे खड़ा रहना है, तो हमारे पास दो ऑप्शंस होते हैं, बराबर। एक ऑप्शन होता है नौकरी, दूसरा ऑप्शन होता है बिजनेस। अभी ये दोनों ऑप्शन में अगर आप, मैं आपको कहूं कि दोनों ऑप्शन में आपकी प्राइमरी इनकम होती है, लेकिन अगर प्राइमरी इनकम के अलावा अगर हमें एक सेकेंडरी इनकम को अगर हमें जनरेट करना है, क्योंकि सेकेंडरी इनकम मतलब क्या, उन लोगों को जिन लोगों को एक्स्ट्रा इनकम से एलर्जी नहीं है, या तो मुझे एक्स्ट्रा इनकम से एलर्जी नहीं है, मेरी प्राइमरी इनकम है लेकिन मुझे एक्स्ट्रा इनकम से मुझे एलर्जी नहीं। तो मैं आप सब लोगों को ये बताना चाहता हूं कि अगर हमें हमारी अगर कोई नौकरी कर रहा है और अगर उसको एक प्राइमरी इनकम है, आठ घंटे में वो एक प्राइमरी इनकम को बनाता है, लेकिन अगर उसे एक एडिशनल इनकम, अगर उसे एक सेकेंडरी इनकम चाहिए तो उसे कहीं ना कहीं टाइम इन्वेस्ट करना है, कहीं ना कहीं उसे कोई इन्वेस्टमेंट करना है, तभी जाके वो एडिशनल इनकम को जनरेट कर सकता है।
उसी तरह अगर आप कोई बिजनेस का अगर आप ऑप्शन सिलेक्ट करते हो और अगर आप बिजनेस करते हो तो अगर आपको बिजनेस में अगर आपको एडिशनल इनकम को जनरेट करना है तो एडिशनल टाइम और एडिशनल इन्वेस्टमेंट करना पड़ता है आपके बिजनेस में, तभी जाके आप सेकेंडरी इनकम, तभी आप एडिशनल अपना प्रॉफिट को बढ़ा सकते हैं। लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों, आज मैं आपको एक खुशखबरी देना चाहता हूं। वो खुशखबरी ये है कि आप अगर आप जॉब कर रहे हो या फिर आप बिजनेस कर रहे हो, इररिस्पेक्टिव ऑफ your profession, आपको एक सेकेंडरी इनकम आपको जनरेट करने का एक मौका मिल रहा है। और वो मौका ऐसा है कि बिना एक्स्ट्रा टाइम, बिना कोई एडिशनल इन्वेस्टमेंट, आप एक एडिशनल इनकम को जनरेट कर सकते हैं अपने एग्जिस्टिंग एक्सपेंडिचर के ऊपर। मतलब क्या कि जो भी आपका लाइफस्टाइल है आज, और जो भी उस लाइफस्टाइल में जो भी आप एक्सपेंडिचर करते हो, उस एक्सपेंडिचर के ऊपर आप एडिशनल इनकम को जनरेट करने वाले हैं। अभी मैं आप सब लोगों को एक बात पूछना चाहूंगा, आप में से ऐसे कितने लोग हैं जो, आप में से ऐसे कितने लोग हैं जो अपना जो शॉपिंग करते हैं, आप में से ऐसे कितने लोग हैं जो अपना मोबाइल रिचार्ज करते हैं, बिल पेमेंट करते हैं, आप में से ऐसे कितने लोग हैं जो नो ऑनलाइन अपना खाना ऑर्डर करते हैं, जो भी ये जो भी मैं आपको स्क्रीन दिखा रहा हूं, आप में से कितने लोग हैं जो ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस करते हैं, कितने लोग हैं जो ऑनलाइन ट्रैवल करते हैं, flight booking, bus booking, train, ये सारी चीजें आप करते हैं। ये सारी चीजें क्या आपके मैंडेटरी चीजें हैं? और ये मैंडेटरी चीजें करने के ऊपर क्या आपको कोई इनकम जनरेट होती है क्या? तो आज मैं आपको खुशखबरी बता रहा हूं, इररिस्पेक्टिव ऑफ your profession, आप भले कोई इंजीनियर हो, डॉक्टर हो, आप कोई चार्टर्ड अकाउंटेंट हो, आप कोई हाउसवाइफ हो, आप जो भी हो, आप कोई नेटवर्कर हो, आप ये सारी चीजें करते हो, लेकिन ये सारी चीजें करते करते मैं आपको एक खुशखबरी बताने वाला हूं कि ये सारे ट्रांजैक्शन के ऊपर आपकी इनकम जनरेट होने वाली है। या that is good news. और एक ऐसी इनकम कि आप लाइफ टाइम की आपकी इनकम होगी, क्योंकि ये मैंडेटरी चीजें हैं और आपके जाने के बाद आपके नेक्स्ट जनरेशन को इनकम पास ऑन होने वाली है। That is this business opportunity. और एक ऐसा इनकम, एक ऐसी इनकम मैं आपको बताने जा रहा हूं कि हर महीने आप एक सीआर बना सकते हो। अगर आपने अगर हमारी पूरी स्ट्रैटेजी को अगर आप समझेंगे, अगर हमारे प्रोजेक्ट को, हमारे प्लान को अगर आप समझेंगे, सीखेंगे, तो ये आपका इनकम हो सकता है, provided you are open minded to listen to this project. अभी ये बताने से पहले मुझे आपको let me give you some statistics about our Indian economy. हमारी इंडियन इकोनॉमी का स्टैटिस्टिक्स क्या, ई कॉमर्स का प्लेटफॉर्म हमारे भारत में किस तेजी से ग्रो हो रहा है, इसके बारे में आप देखिए। इंडिया बाय 2050।
India will be the largest economy by 2050. It is it's going to overtake, मतलब जितने भी हमारे पड़ोसी जो देश है वो सारे देशों को हम सरपास करने वाले हैं। We will be the number one economy. अगर हमारी संख्या, अगर आप पॉपुलेशन, अगर आप संख्या देखोगे, उस संख्या के मुताबिक हमारे जो स्मार्टफोन है हमारे भारत में, वो भारत में स्मार्टफोन्स इतने तेजी से बढ़ने वाले हैं, ई कॉमर्स का प्लेटफॉर्म इतने तेजी से बढ़ने वाला है कि आने वाले 15 से 20 सालों में हम सारे सारे कंट्री को हम पछाड़ने वाले हैं। सारे कंट्रीज में we are going to top the chart in terms of e commerce. अभी ई कॉमर्स का प्लेटफॉर्म, ई कॉमर्स की मार्केट साइज, मार्केट कैपिटलाइजेशन इस स्क्रीन में मैं आपको बता रहा हूं कि 2018 में 26 बिलियन डॉलर का था इंडियन का ई कॉमर्स मार्केट और बाय 2028 230 बिलियन का होने वाला है। ऑनलाइन शॉपर्स 2018 में 100 मिलियन का था, 2028 में 500 मिलियन होने वाले हैं। Affordable smartphones and low data traffic, e commerce, ये क्या चीजें हैं जो इसको ड्राइव कर रहे हैं? ये सारी चीजें हैं। सबसे पहली इंपॉर्टेंट चीजें हैं कि आपका अफोर्डेबल स्मार्टफोन, आपका अफोर्डेबल इंटरनेट का यूसेज, ये सारी चीजें ड्राइव कर रही है ई कॉमर्स के, ई कॉमर्स को पेनिट्रेट करने के लिए, ई कॉमर्स का ग्रो होने के लिए हमारे भारत में। अभी अगर आप ऑनलाइन रिटेल शॉपिंग का अगर आप स्टैटिस्टिक देखोगे, मैं नीचे लेफ्ट हैंड साइड में दिखा रहा हूं, online spending versus online buyers 2015 से लेकर 2020 तक, 2020 में 74 बिलियन ऑनलाइन स्पेंडिंग हो चुका है और ऑनलाइन बायर्स 167 मिलियन यूजर्स। अगर आप रुपे कार्ड का अगर आप स्टैटिस्टिक्स देखोगे, अप्रैल, मई और जून में, ये ये पिछले साल का स्टैटिस्टिक्स है, लेकिन ये स्टैटिस्टिक्स आज काफी बढ़ चुका है। आपको अगर इंडियन ई कॉमर्स का अगर मार्केट अगर आप देखोगे, ये सर्वे किया है स्टैटिस्टिक का, अगर आप, आप सर्वे पे अगर आप देखोगे 2016 से लेकर 2022 तक ई कॉमर्स यूजर्स भारत में होने वाले 500 मिलियन। और अगर आप नीचे का कॉमर्स, नीचे का अगर आप ग्राफ देखोगे, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से उस ग्राफ को देखना, e commerce revenue by country in 2018 अगर आप देखोगे एक्सट्रीम राइट हैंड साइड में भारत का रेवेन्यू सबसे लो है। और अगर आप बिजनेस अगर आप जानते हो तो कोई भी कंट्री अगर बॉटम पे होती है तो उस कंट्री के ज्यादा चांसेस होते हैं ग्रो होने के। तो हमारा भारत ई कॉमर्स में सबसे कम है। इसका मतलब क्या कि आने वाले 15 से 20 सालों में e commerce is going to grow and grow and only grow in India.
अभी ये ई कॉमर्स हमारे भारत में ग्रो क्यों हो रहा है? सबसे पहला जो सोशल इकोनॉमिक जो एनवायरनमेंट है, हमारे आदतें बदल रही है, टेक्नोलॉजी बदल रही है, हमारे आद, शॉपिंग की आदतें बदल रही है, लोगों को ऑनलाइन की आदत पड़ चुकी है और अवेयरनेस आ गया है। सबसे इंपॉर्टेंट, सब बहुत इंपॉर्टेंट ये चीज है in terms of affordability, in terms of scalability, in terms of infrastructure, in terms of technology, सारी चीजें आज हमारे भारत में आ चुकी हैं। और इस वजह से एक नई इंडस्ट्री उभर रही है, that that is we call mobile commerce. अगर आप मोबाइल कॉमर्स का अगर आप देखोगे, आज आप सवेरे उठोगे तो आप कुछ नहीं करोगे, आप मुंह नहीं धोगे, लेकिन सवेरे उठ के आप अपना स्मार्टफोन अपने हाथ में लोगे। मतलब बच्चों के अलावा आप स्मार्टफोन हमारे बहुत प्यारा हो चुका है आज। सवेरे उठेंगे तो पहले हम अपना व्हाट्सएप देखते हैं, सवेरे उठेंगे पहले हम अपने एप्लीकेशन देखते हैं, इतनी आदत हमें होगी है। लेकिन मोबाइल कॉमर्स, ये जो जो हमारा स्मार्टफोन जो आज हमारे हाथ में आया है, क्या ये स्मार्टफोन क्या सिर्फ नो व्हाट्सएप के लिए या फिर सिर्फ मैसेजेस के लिए है, क्या सिर्फ फोन के लिए है? मैं आपको कह रहा हूं mobile commerce is the future. मतलब क्या, आप अपने हाथ में जो स्मार्टफोन है उससे आप करोड़ों रुपया कमा सकते हैं और mobile commerce is the future. अगर आप देखोगे अधिकतर 62% लोग अपने मोबाइल से अपना इंटरनेट एक्सेस करते हैं। और स्मार्टफोन का अगर आप पेनिट्रेशन देखोगे, जो मैंने ऑलरेडी शेयर कर चुका हूं, आने वाले सालों में by 2020 या next 2 to 3 years India will be number 1 in smartphone users. या this is what is mobile application. तो आज जो मैं इस जिस एप्लीकेशन के बारे में आपको बताने वाला हूं, जो प्रोजेक्ट के बारे में मैं आपको बताने वाला हूं, एक ऐसा प्रोजेक्ट है जो मोबाइल एप्लीकेशन के ऊपर है, जो ई कॉमर्स के प्लेटफॉर्म के ऊपर है, और ये एक ऐसा एप्लीकेशन जो आने वाले 3 से 5 सालों में it will be at the peak, it will be at the peak. ये मैं आपको क्यों बता रहा हूं क्योंकि आज जो आप ये प्रोजेक्ट को सुनने वाले हैं वो प्रोजेक्ट आज अपॉर्चुनिटी फेज में है। और अगर आपको लाखों करोड़ों रुपए अगर आपको कमाना है तो आपको अपॉर्चुनिटी फेज में ही काम करना है। नेसेसिटी फेज में किसी भी अपॉर्चुनिटी को जान के आप लाखों करोड़ों रुपया नहीं कमा सकते। ये मैं आपको एक उदाहरण देके समझाता हूं कि 20-25 साल पहले एक इंडस्ट्री उभरी थी, एक इंडस्ट्री निकली थी जो जिसको हम कहते हैं नेटवर्क मार्केटिंग। काफी लोगों ने हंसी में उसको उड़ा दिया, टाल दिया, लेकिन जो लोगों को, जिन लोगों ने उसको सुना, समझा, सीखा, उन लोगों ने अपनी जिंदगी बदली है। अच्छी कंपनी के बारे में बात कर रहा हूं मैं। तो अगर आपको लगता है कि भैया हाँ मैं भी सुन रहा था इस कंपनी के बारे में, पिछले 20 साल से कंपनी है, 15 साल से कंपनी है, लेकिन मैं वो मौका गवा चुका हूं, क्योंकि हर अपॉर्चुनिटी की टाइमिंग होती है। अगर आपकी टाइमिंग सही होगी तभी आप करोड़ों रुपए कमा सकते हैं, नहीं तो आप ऐसे वैसे मतलब you will be like so so. तो अगर आपको लगता है कि आपने एक एक एरा, एक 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 अपॉर्चुनिटी, एक बिजनेस मॉडल को आपने खो दिया है, कोई बात नहीं, एक नया बिजनेस मॉडल उभर रहा है और आने वाले 15 से 20 सालों में ये बिजनेस मॉडल मैच्योर होने वाला है हमारे भारत में।
तो मेरे प्यारे दोस्तों, आप सब लोगों से मेरी गुजारिश है कि आने वाले स्लाइड्स, आने वाला इंफॉर्मेशन जो मैं आपको देने वाला हूं, ध्यान से सुनिए, क्योंकि मैं नहीं जानता मैं कितने लोगों को टच करने वाला हूं इस अपॉर्चुनिटी से। लेकिन आप सब लोगों से गुजारिश है कि अपना ग्लास को एम्प्टी करिए, ओपन माइंडेडली सुनिए और इस अपॉर्चुनिटी को समझने की कोशिश करिए, इसके गहराई में जाने की कोशिश करिए कि कितनी बड़ी अपॉर्चुनिटी आपके हाथ आज आने वाली है। और उस अपॉर्चुनिटी का नाम है CashBag. CashBag क्या है, इसको मैंने एक नो तीन कैटेगरीज में इसको मैंने डिवाइड किया है कि व्हाट इज CashBag और आपको CashBag क्यों करना है और आप CashBag से आपको बेनिफिट कैसे मिलेगा। तो CashBag क्या है, it's a world class application जो उन्होंने बनाया है एंड्रॉइड फोन्स के लिए। और ये एप्लीकेशन उन्होंने क्या किया, तरह पूरी जो भी जो भी नो तरह तरह के एप्लीकेशन जो हम अपने रोजमर्रा की जिंदगी में इस्तेमाल करते हैं, वो सारे एप्लीकेशंस को उन्होंने अपने स्मार्टफोन में, अपने CashBag के एप्लीकेशन उन्होंने इंटीग्रेट कर दिया है। और first time in the history, in Indian history, उन्होंने क्या किया है, इस एप्लीकेशन के द्वारा उन्होंने e commerce, affiliate marketing, referral marketing all in one, सारी चीजों को उन्होंने एक साथ जोड़ के उन्होंने ये एप्लीकेशन को मार्केट में लॉन्च किया है। अब ये एफिलिएट मार्केटिंग है क्या, अगर मैं आपको इसको छोटे एग्जांपल में बताऊं, it's a most legitimate ethical legal business model in the world. और अगर आप एफिलिएट मार्केटिंग का अगर आप रिसर्च करोगे, गूगल करोगे, तो एफिलिएट मार्केटिंग हमारे ट्रेडिशनल बिजनेस में सदियों से है। भले आप कोई बैंक का एग्जांपल लेता हूं मैं कि अगर बैंक का अगर आप कोई डीएसए लेते हो और उस बैंक को अगर आप कोई बिजनेस देते हो तो बैंक आपको एफिलिएट कमीशन देता है। उसी तरह अगर आप कोई इंश्योरेंस की एजेंसी लेते हैं या फिर आप किसी डॉक्टर का, अगर मैं आपको एग्जांपल देता हूं कि भैया कोई डॉक्टर के पास जाते हैं, वो डॉक्टर अगर कोई प्रिस्क्रिप्शन लिख के देता है किसी क्लिनिक में जाने के लिए, तो वो क्लिनिक उस डॉक्टर को एफिलिएट कमीशन देता है। तो इट्स द मोस्ट लेजिटिमेट। तो अगर मैं आपको कहूं कि धीरे धीरे हुआ क्या है, due to all disruptive technology, क्योंकि हर एरा में एक नई डिसरप्टिव टेक्नोलॉजी आती है, उसी तरह 1980 में एक डिसरप्टिव टेक्नोलॉजी पूरी दुनिया में आई जिसको हम कहते हैं कंप्यूटर्स, उसके बाद में इंटरनेट। तो हुआ क्या, because of the internet evolution, ये जो एफिलिएट बिजनेस मॉडल है ये मुड़ चला इंटरनेट की तरफ। और अगर आप देखोगे पूरे डेवलप्ड कंट्रीज में ये affiliate business model on e commerce और इंटरनेट इज प्रीटी मैच्योर्ड। अभी हुआ क्या, because of all the developments which are happening in India, जो भी तरक्की, जो भी चेंजेस, जो भी नो टेक्नोलॉजीज का एनहांसमेंट, अफोर्डेबिलिटी ऑन स्मार्टफोन, जो भी चीजें हमारे भारत में पिछले 10 साल से हो रहा है, इसके वजह से हुआ क्या है कि ये जो affiliate marketing on e commerce ये ये मुड़ चला है, ये इसने रुख किया है हमारे भारत की तरफ। और अगर आप देखोगे हमारे भारत में affiliate marketing on e commerce is already arrived, already हमारे भारत में है।
और अगर मैं आपको एग्जांपल दे दूं तो भैया आप ले लो, आप ओयो का ले लो, OYO it's a billion dollar company और इतनी फखर की बात है कि इट्स एन इंडियन कंपनी। आप जोमेटो ले लो, आप स्विगी ले लो, ये सारे कंपनियां एफिलिएट बिजनेस मॉडल के ऊपर काम करती है जो विच इज प्रीटी लेजिटिमेट। अभी मैं आपको बता रहा हूं कि भैया CashBag ने भी यही बिजनेस मॉडल को अडॉप्ट किया है अपनी एप्लीकेशन को प्रमोट करने के लिए पूरे भारत में आज। लेकिन आने वाले चंद महीनों में ये बिजनेस मॉडल, ये CashBag का एप्लीकेशन पूरे वर्ल्ड में निकलेगा। तो हम लोग हम लोग फाउंडेशन पे हैं या हमें हमारे एप्लीकेशन को, हम अपने एप्लीकेशन को प्रमोट करने वाले पूरे वर्ल्ड में। लेकिन अभी फिलहाल के लिए ये एप्लीकेशन को हमें प्रमोट करना है, हमें ये एप्लीकेशन को पूरे भारत में मूव करना है। अभी ये नो एफिलिएट, ये जो मॉडल जो लिया है, इन्होंने क्या किया है, सारे ये एप्लीकेशन जो आप देख रहे हैं, ये सारे एप्लीकेशंस को उन्होंने इंटीग्रेट किया है अपने एप्लीकेशन में। अभी आपको करना क्या है, CashBag आपको कहता है कि भैया जो भी आप रोजमर्रा की जिंदगी में जो आप कर रहे हो, जो भी आप तरह तरह के एप्लीकेशंस आप इस्तेमाल कर रहे हो, वो एप्लीकेशन न इस्तेमाल करते हुए आप सीधा CashBag के एप्लीकेशन में आइए, क्योंकि हमने वो सारे एप्लीकेशंस को हमने इंटीग्रेट कर दिया। अभी आपको करना क्या है, CashBag कहता है कि जो भी आप एप्लीकेशन इस्तेमाल करोगे या फिर जो भी ट्रांजैक्शंस आप CashBag से करोगे, वहां से जो एफिलिएट कमीशन जनरेट होने वाला है, वो एफिलिएट कमीशन उसमें से हम नो ट्वेंटी परसेंट वो अपने पास रखेंगे और एटी परसेंट लोगों में बांटने वाले हैं फिर से। ये है बिजनेस मॉडल ट्वेंटी एटी का business model, which is the best business model in the whole world. आप किसी भी बिजनेस डिक्शनरी को देखिए, एटी ट्वेंटी बिजनेस मॉडल वही ले सकता है जिसका विजन और जिसका मिशन बहुत ही बड़ा है। अभी यहां पे मैं आपको एक छोटा सा उदाहरण देने वाला हूं ऑन मैंडेटरी ट्रांजैक्शन। जैसे कि मैंने आपको बताया, पहले मैंने आपको पूछा था कि भाई आप में से कितने लोग हैं जो अपना बिजली का बिल पे करते हैं, पानी का बिल पे करते हैं, जो भी है। मैं आपको एक छोटा सा उदाहरण देना चाहता हूं कि अगर ये एप्लीकेशन, अगर आप CashBag, अगर आप एप्लीकेशन अपने जिंदगी में अगर अपनाते हो तो आपका बेनिफिट क्या होने वाला है। Great, let me take monthly mandatory expenditure जो हर इंसान करता है, बिजली का बिल हो गया, पानी का बिल हो गया, मोबाइल, डीटीएच, इंटरनेट, ग्रोसरी। ये मैंने एक छोटा सा नंबर लिया है। ये नंबर शायद आपके लिए इंप्लीमेंट, शायद आपके लिए एप्लीकेबल नहीं होगा, क्योंकि हर इंसान के लाइफस्टाइल के ऊपर होता है कि भैया उसका मैंडेटरी ट्रांजैक्शन कितना होता है। ठीक है, तो अगर मैं यहाँ पे एक छोटा सा एग्जांपल लेता हूं कि मान लो आपका मंथली आपका एक्सपेंडिचर है दस हज़ार का। तो अगर मैं आपको एक एनालिसिस पूछूँ, आपको पूछूँ कि भैया पिछले तीस सालों में आपने कितना खर्चा किया है? छत्तीस लाख के खर्चे आप कर चुके हैं which is done and dusted मतलब उसके ऊपर आपको कोई बेनिफिट नहीं है, लेकिन खर्चे करने थे, वो आपकी लाइबिलिटी है। और अगर मैं आपको कहूँ हाइपोथेटिकली एक सिचुएशन हम लेते हैं कि भैया आने वाले पचास सालों में आपका कोई आपका नो इन्फ्लेशन ना बढ़ रहा ना घट रहा है। इसका मतलब क्या? कि दस हज़ार की आपकी लाइबिलिटी है। हुक और क्रुक आपको दस हज़ार हर महीने आपको कमाना ही कमाना है। क्यों? भी अगर आप ये नहीं करोगे तो बिजली कट हो जाएगी। अगर आप ग्रोसरी नहीं लोगे तो घर का हुक्का पानी बंद हो जाएगा। मतलब क्या कि ये पूरे एक्सपेंडिचर आपके साठ लाख के होने वाले हैं। ये मैं सिंपल एक छोटा सा मैंने आपको उदाहरण दिया है, लेकिन अगर आप स्टैटिस्टिक देखोगे, आज के डेट में जो आज आज की जो लाइफस्टाइल है, एक मिडिल क्लास की लाइफस्टाइल जो है 25 से तीस हज़ार की आपकी हर महीने की एक्सपेंडिचर होती है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, मैं आज आपको बताना चाहता हूँ कि ये सारे एक्सपेंडिचर के ऊपर आपके लाइफ टाइम की इनकम होने वाली है। अभी आपको करना क्या है? वेरी सिंपल CashBag क्या कहता है कि ये सारे एक्सपेंडिचर को आप CashBag के एप्लीकेशन में आप राउट करिए और राउट करने के लिए बहुत ही सिंपल उन्होंने एक बिज़नेस प्लान डिज़ाइन किया है। उसके लिए कुछ प्री रिक्विजिट है। तो CashBag आपको क्या कहता है कि एक काम करिए, पहले तो आपके पास स्मार्टफ़ोन होना ज़रूरी है और वो स्मार्टफ़ोन में आप क्या करिए, आपका एंड्रॉइड एंड्रॉइड फ़ोन होना चाहिए। एंड्रॉइड फ़ोन है, प्ले स्टोर पे जाइए, अपने एप्लीकेशन को डाउनलोड करिए। जैसे आपने डाउनलोड किया, उसका केवाईसी करिए। क्यों? क्योंकि KYC is mandatory as per RBI guidelines. और केवाईसी करते हो अपना पैन कार्ड में जो आपका नाम है वही नाम आपको डालना है अपने अपने प्रोफ़ाइल में, और जो आधार कार्ड या फिर वोटर आईडी या फिर पासपोर्ट या फिर ड्राइविंग लाइसेंस, जो भी आप एड्रेस प्रूफ आप देने वाले हैं, वही एड्रेस आपको आपके प्रोफ़ाइल में डालना है। ये आपको देखना है। ये जैसे आपने किया, आपका केवाईसी कंप्लीट हो गया, आपका एप्लीकेशन रेडी है सारे ट्रांजैक्शंस करने के लिए। अब ये जैसे आपने किया, आप एलिजिबल होते हो, आप हकदार होते हो दो तरह के इनकम के लिए। पहला इनकम है डायरेक्ट इनकम और दूसरा इनकम है इनडायरेक्ट इनकम। अब ये दोनों इनकम को मैं एक एक करके स्लाइड में, आने वाले स्लाइड में मैं आपको बताऊँगा, लेकिन मैं ज़्यादा फोकस करने वाला हूँ इनडायरेक्ट इनकम के ऊपर, क्योंकि यहाँ पे हमारा कुबेर का खजाना है, the gold mine is an indirect income. लेकिन डायरेक्ट इनकम क्या है ये मैं आपको आने वाले स्लाइड में मैं आपको बताऊँगा। अभी CashBag क्या कहता है कि जैसे ही आपने एप्लीकेशन आपका रेडी हो गया, आप आठ तरह के इनकम के आप हकदार होते हो।
पहला इनकम है self transaction cash point, self transaction incentive, card activation incentive, level incentive, RuPay card का incentive, director club, chairman club and cashback society club. तो एक एक करके मैं आपको ये सारे इंसेंटिव्स, एक एक करके सारे इनकम मैं आपको बताने वाला हूं। Now let's come to the direct income. Okay, अभी CashBag आपको क्या कहता है कि जैसे ही आपका एप्लीकेशन तैयार हो जाता है, आप अपना CashBag का कार्ड के लिए अप्लाई करिए। और CashBag के कार्ड के लिए आपको कहीं आपको घंटों कहीं रुकना नहीं है, लाइन में कतार में खड़ी रहना नहीं है, ना ही आपको कहीं किसी को एप्लीकेशन करना है। डायरेक्ट आपके CashBag के कार्ड के लिए completely digital, completely it's a paperless. We are supporting, we are we are supporting the mother earth by eliminating all the paper work. We are hundred percent digital. तो आपको डिजिटली आपका, आपको अप्लाई करना है आपका कार्ड के लिए। जैसा आपका कार्ड अप्लाई करते हैं, पांच मिनट में आपका कार्ड आपके एप्लीकेशन में वर्चुअली दिख जाता है। फिजिकल कार्ड हाथों हाथ आप किसी भी बिजनेस मैनेजर से, एरिया मैनेजर से या फिर सीडीएम से आप अपना डायरेक्ट कार्ड आप ले सकते हो। अभी direct income very important. CashBag कहता है कि जो भी ट्रांजैक्शंस आप अपने एप्लीकेशन से करने वाले हो या फिर जो भी ट्रांजैक्शंस आप CashBag से कोई प्रोडक्ट खरीदोगे या फिर जो भी ट्रांजैक्शंस आप अपने आईकैश कार्ड से करने वाले हो, कुछ भी आप भले ऐप से करिए या फिर कोई प्रोडक्ट आप आई आई शॉपिंग से खरीदिए या फिर आप अपने आईकैश कार्ड, अपने CashBag कार्ड से आप ऑनलाइन करिए शॉपिंग या फिर ऑफलाइन करिए, कुछ भी करिए, आपको हंड्रेड परसेंट आपको डायरेक्ट इनकम आने वाला है। There is no luck factor. अभी डायरेक्ट इनकम कितना आएगा? CashBag कहता है कि जो भी एफिलिएट कमीशन उनको आने वाला है, उस एफिलिएट कमीशन में से जो अस्सी परसेंट जो बटेगा, उस अस्सी टक्के में एक परसेंट आपका सेल्फ इनकम होने वाला है। ओके, ये हो गया आपका पहला डायरेक्ट इनकम। अभी सेकंड डायरेक्ट इनकम आपका क्या होने वाला है, ध्यान से सुनिए क्योंकि ये आपकी नींद उड़ा देगी। CashBag पहली बार पूरे वर्ल्ड में, first time in the world CashBag has introduced cash point. अब ये कैश पॉइंट क्या है, ये मैं आपको एक एग्जांपल में बताता हूं। CashBag कहता है कि हर महीने जो आप अपने मैंडेटरी ट्रांजैक्शंस करते हो, मिसाल के तौर पे अपना बिजली का बिल, पानी का बिल, इंटरनेट, डीटीएच, अपना मोबाइल रिचार्ज, अपना घर का किराना, अपना इंश्योरेंस का प्रीमियम, आपका क्रेडिट कार्ड का बिल, आपका पेट्रोल, आपका अपना गाड़ी का इंश्योरेंस, जो मर्जी आपकी, आपका सैनिटरी नैपकिन, जो जो भी आप मैंडेटरी ट्रांजैक्शंस करने वाले हो, अगर आपने हर महीने अगर आप पांच हजार का अगर आप ट्रांजैक्शंस कर देते हो, क्योंकि ये सारे मैंडेटरी ट्रांजैक्शंस हैं, आपको कोई जोर जबरदस्ती नहीं है यहाँ पे, इसके पहले भी आप करते थे लेकिन आपको कुछ कैश पॉइंट नहीं मिलता था, लेकिन आज आप CashBag के फैमिली में आए हो और CashBag के फैमिली में आने के बाद आपने क्या किया, सारे जो आपके मैंडेटरी ट्रांजैक्शंस हैं वो आप CashBag से कर रहे हो, या तो एप्लीकेशन से कर रहे हो, या तो आप CashBag के कार्ड से कर रहे हो ट्रांजैक्शन, ऑफलाइन ऑनलाइन जो भी है। तो मान लो आपने इस महीने आपने पांच हजार का ट्रांजैक्शन कर दिया तो आपको एक कैश पॉइंट आपको मिलने वाला है, ठीक है। अब ये कैश पॉइंट कैसे मिलेगा? इन मल्टीपल्स ऑफ फाइव थाउजेंड। मान लो आपने दस हजार का किया, आपको दो कैश <coughs> आपने दो कैश आपने दस हजार का किया, आपने आपने दस हजार का किया तो आपको दो दो कैश पॉइंट मिलेगा। ऐसे करते करते मान लो आपका पच्चीस हजार का लाइफस्टाइल है और आपने पच्चीस हजार का अगर आपने ट्रांजेक्शन कर लिया तो आपको पांच कैश पॉइंट आपको मिलेंगे। अगर किसी का पचास हजार का लाइफस्टाइल है तो उसे दस हजार का उसे उसे दस कैश पॉइंट मिलेगा। किसने अगर एक लाख का ट्रांजेक्शन कर दिया, क्योंकि हर एक की लाइफस्टाइल अलग अलग होती है, तो उन्होंने अगर वो एक लाख का ट्रांजेक्शन करेंगे तो उनको ट्वेंटी कैश पॉइंट्स मिलेंगे। अभी ये कैश पॉइंट का फायदा क्या है? CashBag कहता है कि हर कैश पॉइंट का जो वैल्यू है उसको हम कैलकुलेट करने वाले हैं हमारे प्रॉफिट से। तो CashBag ने क्या किया है, कैश पॉइंट का वैल्यूएशन के लिए CashBag ने जो उनका एफिलिएट कमीशन आता है उसमें से उन्होंने एक परसेंटेज को उन्होंने अलोकेट किया है कैश पॉइंट के वैल्यूएशन के लिए। यहाँ पे मैंने आपको एक एग्जांपल दिया है कि भैया वन कैश पॉइंट का वैल्यू कितना होगा, तो 13% ऑफ कंपनीज प्रॉफिट, मतलब जो जो एफिलिएट कमीशन CashBag को आएगा उसमें से 20% निकालने के बाद जो 80% जो है 13% उसमें से वो लोग अलोकेट करने वाले हैं कैश पॉइंट के वैल्यू के लिए, divided by the total cash point issued by the company. मतलब इस महीने कि जितने भी कैश पॉइंट इश्यू होने वाले हैं कंपनी से CashBag CashBag यूजर्स के लिए, उससे वो डिवाइड करेंगे ताकि वो एक कैश पॉइंट की वैल्यू पे आए। अभी मैं आपको आगे आने वाले स्लाइड में बताऊंगा कि एक कैश पॉइंट की वैल्यू कितना हो सकती है। सिर्फ मैंने एक एग्जांपल दिया, इसको मुझे कोट नहीं करना इसके ऊपर क्योंकि ये बहुत ही डायनेमिक है, ये बदलता रहेगा डिपेंडिंग अपॉन कंपनीज ट्रांजैक्शन। जितना जितना बड़ा ट्रांजैक्शन कंपनी का होगा उतना बड़ा एफिलिएट कमीशन जनरेट होगा, जितना बड़ा एफिलिएट कमीशन जनरेट होगा उतना बड़ा कैश पॉइंट का वैल्यू होगा। क्यों? क्योंकि मान लो आप CashBag के कार्ड से ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, उसका एफिलिएट कमीशन अलग होता है। अगर आपने जो एप्लीकेशन जो हमारे CashBag के एप्लीकेशन में जो पैंतीस एप्लीकेशन जो आज है, लेकिन आने वाले दिनों में साढ़े तीन सौ एप्लीकेशन इंटीग्रेट होने वाले हैं, तो साढ़े तीन सौ एफिलिएट साढ़े तीन सौ एप्लीकेशन से जो एफिलिएट कमीशन आने वाला वो अलग होने वाला है। तो आप जब आए शॉपिंग में जब आप जो भी प्रोडक्ट खरीदते हैं अपने एप्लीकेशन से, अपने जरूरी के जो भी जो भी आपको चाहिए, वहां से एफिलिएट कमीशन अलग हो, अलग होने वाला है। तो ये पूरा मिलाकर मैं आपको एक एग्जांपल दे रहा हूं कि मान लो इस महीने CashBag का एफिलिएट कमीशन हुआ है दो करोड़ का, ठीक है? तो उस दो करोड़ में तेरह प्रतिशत हो जाता है छब्बीस लाख। अब ये छब्बीस लाख हमें पता है कि CashBag जितने लोगों को कैश पॉइंट्स मिले उनमें उनमें वो बांटने वाले हैं। अभी यहाँ पे हम वन कैश पॉइंट का वैल्यू निकाल रहे हैं, ठीक है? तो वन कैश पॉइंट का वैल्यू कितना हो जाता है? छब्बीस लाख डिवाइडेड बाय टेन थाउज़ेंड। अब ये टेन थाउज़ेंड क्या है? ये वो लोग हैं जिन लोगों को इस महीने में कैश पॉइंट बटे हैं। किस कुछ लोगों को एक मिला है क्योंकि एक, एक ने सिर्फ़ पाँच हज़ार का किया उसको वन कैश पॉइंट, कुछ लोगों ने पचास हज़ार का किया है उसको दस कैश पॉइंट, कुछ लोगों ने एक लाख का किया उसको बीस कैश पॉइंट। ऐसे करते करते सारे लोगों को कैश पॉइंट ने इस महीने में दस हज़ार कैश पॉइंट डिस्ट्रीब्यूट की बांटे हैं। तो एक कैश पॉइंट का वैल्यू कितना हो गया? दो सौ साठ रुपया, ठीक है। अभी हम यहाँ पे एक एग्जांपल लेते हैं कि मान लो एक एग्जांपल कि मान लो सचिन ने पाँच हज़ार का ट्रांजेक्शन किया है इस महीने, तो उसे सचिन को कितना मिलने वाला है? वन इंटू टू सिक्सटी, तो दो सौ साठ रुपया सचिन को मिलेगा। एडिशनल सेल्फ कमीशन मिलेगा उसके सेल्फ कमीशन के अलावा जो आठ टक का जो उसको डायरेक्ट इनकम आया है उसके अलावा उसको ये एडिशनल दो सौ साठ रुपया आने वाला है। दूसरा एग्जांपल लेते हैं कि मान लो रोहित ने 45,000 का ट्रांजेक्शन कर दिया इस महीने और रोहित को मिला है नाइन कैश पॉइंट, तो तो रोहित को एडिशनल कमीशन कितना आएगा? सेल्फ सेल्फ कमीशन दो हजार तीन सौ चालीस रुपया। अभी यहाँ पे मैंने आपको सिर्फ एक एग्जांपल दिया है, ये कैश पॉइंट का वैल्यू ऊपर भी हो सकता है नीचे भी हो सकता है, लेकिन आपको ये एडिशनल इनकम अगर आप टैली करते हो, आप किसी भी बैंक का क्रेडिट कार्ड, किसी भी बैंक का डेबिट कार्ड से आप अगर उसको कंपेयर करोगे, किसी भी एप्लीकेशन से अगर आप कंपेयर करोगे, आप इस, आपको इतनी बड़ी इनकम आ ही नहीं सकती, आप अगर आप सेल्फ इनकम आ ही नहीं सकती। ये मैं आपको क्यों बता रहा हूं, क्योंकि अगर आप किसी कार्ड को, कोई क्रेडिट कार्ड इस्तेमाल करते हैं तो आपको बोनस पॉइंट दिया जाता है, नो, शॉपिंग पॉइंट्स मिलते हैं। उसी तरह अगर आप कोई डेबिट कार्ड इस्तेमाल करते हो तो डेबिट कार्ड का भी आपको बोनस पॉइंट दिए जाते हैं। लेकिन अगर आपको अगर उनको एनकैश करना है तो आप एनकैश नहीं कर सकते हो। क्यों? क्योंकि उनका वो गाइडलाइन है कि भैया आपको एनकैश करना है तो आप या तो आप गिफ्ट वाउचर ले सकते हो या तो आप कोई प्रोडक्ट ले सकते हो। और उसका टाइमलाइन भी होता है कि अगर आपने अगर तीन महीने में अगर आपने डेबिट कार्ड के जो पॉइंट्स अगर आप जमा करते हो, अगर आपने इस्तेमाल नहीं किया तो वो लैप्स हो जाते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, आज अगर आप उसके कंपेयर में अगर आप ये कैश पॉइंट को अगर आप देखोगे, इतनी बड़ी इनकम आपकी किसी भी एप्लीकेशन से, किसी भी कार्ड से आपको नहीं आ सकती है। तो जितना आप शॉपिंग करने वाले हो CashBag के कार्ड से, उतनी ज्यादा इनकम आप बनाओगे हर महीने। और ये इनकम किसकी है? इस इनकम को पाने के लिए आपको कोई जोर जबरदस्ती नहीं कर रहा है कि भैया यही करना, यही खरीदना है, वही खरीदना है। आपके मैंडेटरी ट्रांजैक्शन जो आपकी लाइफस्टाइल है, उसी लाइफस्टाइल से आपकी एडिशनल इनकम आने वाली है। या मुझे तो ऐसा लगता है कि आगे चल के लोग अपने पड़ोसी के ट्रांजैक्शन भी अपने कार्ड से करेंगे, क्योंकि हर इंसान को कैश पॉइंट जितने ज्यादा बटोरेंगे उतना ज्यादा उनको सेल्फ इनकम आने वाला है। This is what about direct income. Okay, now indirect income ये है हमारा कुबेर का खजाना। तो आने वाले पंद्रह मिनट जरा ध्यान से सुनिए जो मैं आपको चीजें बताने वाला हूं, लेकिन एक बढ़िया सा कोटेशन मैं आपको दिखाना चाहता हूं, और ये कोटेशन मिस्टर जॉन रॉकफेलर ने कहा है that I would rather earn one percent of hundred people's effort than hundred percent of my own effort. ये बिल्कुल सही है कि आप अगर नौ घंटे आप काम करोगे, आप दस घंटे काम करोगे, आप एनर्जेटिक हो, पैशनेट हो, आप बोलोगे नहीं मैं बारह घंटा काम करूंगा, आप बोलोगे नहीं मैं पंद्रह घंटा काम करूंगा, अठारह घंटा काम करूंगा, एट ए टाइम चौबीस घंटे के ऊपर आप क्या काम कर सकते हो? आपके एफर्ट्स कितने हो सकते हैं? हंड्रेड परसेंट का एफर्ट, लेकिन आप थक जाओगे और कितने दिन तक करोगे, क्योंकि ये हमारी भी एक टाइमलाइन होती है, हमारे पास हमारी उम्र है, every every age is has its own no flaws and own advantages and disadvantages. मैं आपको कह रहा हूं कि यहाँ पे जो आपकी इनडायरेक्ट इनकम जो आने वाली है वो इतनी बड़ी इनकम आने वाली है कि आपके बाद आप अपने नेक्स्ट जनरेशन को वो इनडायरेक्ट इनकम पास ऑन कर सकते हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये जो इनडायरेक्ट इनकम क्या है इसको बताने से पहले मैं आप लोगों को एक सवाल करना चाहता हूं, that are you ready? Man, are you ready to give the best of the best lifestyle to your family? Are you ready to give the best of the best lifestyle to yourself? क्योंकि ये एक ऐसी इनडायरेक्ट इनकम आपकी आने वाली है कि आपकी पूरी फाइनेंशियल्स आपको चेंज करने वाली है। वन सीआर की आपकी इनकम होने वाली है, लेकिन ये वन सीआर की इनकम पाने के लिए you need to be very very discipline. तो आने वाले दस से पंद्रह मिनटों में जो भी मैं आपको बताने वाला हूं बहुत मायने रखते हैं, और जो भी मैं आपको बताऊंगा आपकी सोच के ऊपर है। अगर आपने जो भी मैं आपको बता रहा हूं, अगर आपने हंसी में उसको उड़ा दिया तो ये मौका भी आप गवा बैठोगे। जैसे आपने पुराने जो भी आपने अपॉर्चुनिटीज गवाए होंगे, ये भी एक और अपॉर्चुनिटी आप गवा बैठोगे। तो आपके सोच के ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितना पॉजिटिव आप इस अपॉर्चुनिटी को ले रहे हो, क्योंकि आपका दिमाग आपके सोच का गुलाम होता है, आपका दिमाग आपके एटीट्यूड का गुलाम होता है, आपका दिमाग आपके आदतों का गुलाम होता है। जो आप सोचोगे वो आपका दिमाग बोलेगा आपका हुक्म सर आंखों पर। Your wish is my command, because your brain is a slave of your thoughts. तो जो आप सोच आगे आने वाले स्लाइड्स में डालोगे, it's very important for you to decide कि आपकी इनकम आप कमा सकते हो क्या नहीं। अभी ये इनकम को बताने से पहले मुझे आपको कुछ एग्जांपल्स बतानी है कि भैया ये जो ये जो इनडायरेक्ट इनकम जो हम CashBag के एप्लीकेशन से जो आने वाले हैं, लेकिन CashBag का एप्लीकेशन को लेने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि दूसरे जो एप्लीकेशन जो हमारे भारत में है और जो भी एप्लीकेशन हमारे भारत में है, मैं किसी एप्लीकेशन को क्रिटिसाइज नहीं कर रहा हूं, मुझे गलत नहीं समझना, please don't misunderstand me, it is just an example. और मैं किसी एप्लीकेशन का मैं नाम नहीं ले रहा हूं क्योंकि सारे एप्लीकेशन अच्छे हैं, सारे एप्लीकेशन हमें ईज ऑफ ट्रांजैक्शंस दे रहे हैं, हमारी वैल्यू ऐड दे रहे हैं, भी हम ट्रांजैक्शन फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस करते हैं, नॉन फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस करते हैं। कुछ एप्लीकेशंस आपको डायरेक्ट इनकम भी देते हैं कि भी आप किसी को रेफर करोगे हम आपको पचास रुपए देंगे, कोई आप ट्रांजैक्शन करोगे हम आपको बीस रुपए देंगे, पचास रुपए देंगे, सौ रुपए देंगे, डेढ़ सौ रुपए देंगे, और हम खुशी खुशी हम रेफर करते हैं, खुशी खुशी हम वो एप्लीकेशन से ट्रांजैक्शन भी करते हैं। या लेकिन ऐसे कितने एप्लीकेशन है जो पिछले दो साल से, पांच साल से, दस साल से हमारे भारत में है, जो आपको रेफरल इनकम दे रहे हैं, जो आपको डिस्काउंट्स दे रहे हैं, जो आपको CashBag दे रहे हैं, लेकिन ऐसे कितने एप्लीकेशंस हैं जिनको जिन्होंने हमारे भारत में लोगों को करोड़पति बनाया है? क्या मुझे एक एप्लीकेशन का मुझे नाम बताइए जो आप इस्तेमाल कर रहे हो, जो भी आप, मुझे जानना नहीं है कि आप कौन सा एप्लीकेशन आप अपने फाइनेंशियल बैंकिंग के लिए इस्तेमाल करते हो, मुझे ये भी नहीं जानना है कि आप अपने डे टू डे ट्रांजैक्शन के लिए अपना बिजली का बिल, पानी का बिल, ऑनलाइन शॉपिंग के लिए, अपना फूड ऑर्डर करने के लिए, अपना flight ticket, bus ticket, train ticket book करने के लिए आप कौन से एप्लीकेशन अपने स्मार्टफोन में अपने डाउनलोड करके आप इस्तेमाल कर रहे हैं, मुझे नहीं जानना है। लेकिन आपको, आपके लिए एक सवाल है कि ये एप्लीकेशन जो आप इस्तेमाल कर रहे हैं सालों से, अगर आप इस्तेमाल कर रहे हो, क्या आपको जो इनकम आई है उससे क्या आपकी लाइफस्टाइल बदली है क्या? या फिर अगर वो एप्लीकेशंस अगर आप जिंदगी भर आगे चल के अगर आप इस्तेमाल करोगे तो क्या आप करोड़पति होने वाले हो क्या? एक सवाल आप सब लोगों के लिए, क्योंकि मैं ये जो एप्लीकेशन आपको बताने वाला हूं, ये जो CashBag का जो एप्लीकेशन है, ये एप्लीकेशन आपकी लाइफस्टाइल, आपकी फाइनेंशियल बदलने वाला है। क्योंकि CashBag आपको कहता है कि आज ये एप्लीकेशन को अगर आपने आपके वार्म सर्कल में, आपके नोन पीपल में अगर आपने CashBag का एप्लीकेशन को अगर आपने रेफर किया तो आपकी लाइफ टाइम की इनकम होने वाली है और आपके जाने के बाद आपके नेक्स्ट जनरेशन को इनकम आएगी। आपको CashBag का एप्लीकेशन रेफर क्यों करना है? क्योंकि अगर आप किसी भी एप्लीकेशन के साथ अगर आप कंपेयर करते हो, जितने भी एप्लीकेशन आज हमारे भारत में हैं वो सारे एप्लीकेशन हमें रेफरल इनकम दे दे के वो अपना एम्पायर खड़ा कर रहे हैं और हम उन लोगों उन लोगों का एम्पायर खड़ा करने के लिए हम कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, हम अपना समय दे रहे हैं, हम अपना रेफरल कोड दे के उनका दूसरा का एप्लीकेशन का एम्पायर खड़ा कर रहे हैं। CashBag आपको कहता है कि आज के बाद अगर आपको रेफर करना है तो CashBag का एप्लीकेशन आप रेफर करिए। क्यों? क्योंकि अगर आप CashBag का एप्लीकेशन अगर आप रेफर करोगे तो आप अपना खुद का एम्पायर खड़ा करने वाले हो CashBag में, और उस एम्पायर में जो भी रोजमर्रा की जिंदगी में जो भी ट्रांजैक्शंस होने वाले हैं वो सारे ट्रांजैक्शंस के ऊपर आपको लाइफ टाइम की इनकम आने वाली है।
अभी मैं आपको बताना चाहता हूं कि आपका जो एम्पायर जो CashBag में खड़ा होने वाला है वो कितने लाखों का है। ग्यारह लाख ग्यारह हजार एक सौ दस का आपका एम्पायर, ये आपका मैक्सिमम एम्पायर साइज होने वाला है CashBag के फैमिली में। और इन ग्यारह लाख ग्यारह हजार एक सौ दस के एम्पायर में जो आपका एम्पायर खड़ा होगा, यहाँ इस एम्पायर में सवेरे से लेकर रात तक, सवेरे कोई दूध दूध खरीद रहा है, सब्जी खरीद रहा है, अपना घर के लिए किराना खरीद रहा है, अपने गाड़ी में पेट्रोल डाल रहा है, अपना इंश्योरेंस का प्रीमियम पे कर रहा है, अपना क्रेडिट कार्ड का बिल पे कर रहा है, अपना गाड़ी का इंश्योरेंस निकाल रहा है, अपने बच्चों के लिए, अपने फैमिली के लिए सैनिटरी नैपकिन खरीदेगा, अपने बच्चों के लिए लर्निंग ऐप खरीदेगा, जो भी वो ट्रांजैक्शन ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करेगा, अपने flight booking, bus booking, train booking, जो भी ट्रांजैक्शन वो करने वाले हैं आपके इन ग्यारह लाख ग्यारह हजार एक सौ दस के एम्पायर में, वो सारे ट्रांजैक्शंस के ऊपर आपको लाइफ टाइम की इनकम आएगी और आपके जाने के बाद आपके नेक्स्ट जनरेशन को इनकम पास ऑन होने वाली है। अब ये इनकम कैसे खड़े होने वाली है? CashBag ने आपको सिर्फ छह लेवल्स ही दिए हैं कि पहले लेवल में CashBag कहता है कि भैया आप सिर्फ दस लोगों जो आप रेफर करने वाले हैं, उन रेफर में जो पहले दस लोगों को जब आप रेफर करोगे वो आपके लेवल वन में आपको आने वाले हैं। अभी अगर आप चाहें तो आप दस के ऊपर भी रेफर कर सकते हो, कोई कंजूसी नहीं करना, क्योंकि हर इंसान की अपनी पहचान के ऊपर होती है। अगर कोई इंसान अगर बहुत ही पब्लिक ओरिएंटेड है, पब्लिक आउटस्पोकन है, और भैया कोई कोई बिजनेसमैन है, कोई पॉलिटिशियन है, कोई सोशल वर्कर है, तो उनकी पहचान बड़ी होती है, तो कोई कंजूसी करना नहीं, आप दस के ऊपर भी रेफर कर सकते हो। लेकिन आप कह रहे हैं कि नहीं भैया मुझे सिर्फ दस करना है, मर्जी आपकी, आप सिर्फ दस भी कर सकते हो। तो मिनिमम आपका जो जो मैक्सिमम आपका जो लेवल वन में जो लोग आने वाले हैं वो दस लोग आने वाले हैं। लेवल टू में आपके सौ लोग कैसे आएंगे? या तो वो आपसे आएंगे या फिर आपके जो लेवल वन में जो आप लोगों ने जो दस लोगों को आपने रेफर किया, वो लोग जब उनके दस लोगों को रेफर करेंगे तो आपके लेवल टू में सौ आएंगे। ऐसे करते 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 अगर आप देखोगे लेवल सिक्स में आपका दस लाख का अगर आप क्यूमुलेटिव पूरा लेते हैं तो आपके छह लेवल में ग्यारह लाख ग्यारह हजार एक सौ दस का आप, आपका एम्पायर खड़ा होगा। लेकिन यहां पर ये जो आपके छह लेवल्स हैं, ये छह लेवल्स में आपका level one is the most important level, क्योंकि इस लेवल से आपका एम्पायर ग्यारह लाख ग्यारह हजार एक सौ दस का आपका एम्पायर खड़ा होने वाला है। ये जो लेवल वन में जो आपके दस लोग आने वाले हैं, ये डिफाइन करने वाले हैं कि भैया आपका एम्पायर खड़ा होगा कि नहीं होगा। अगर आप इन दस लोगों के ऊपर अगर आप कॉम्प्रोमाइज करते हो तो आप फाइनेंशियल सुसाइड करने वाले हो, क्योंकि ये जो आपके दस लोग जो आपके आने वाले हैं वो दस लोग नहीं है। One person is equivalent to one lakh people, मतलब दस लोग आपके दस लाख के बराबर होते हैं। मैं आपको एक छोटा सा एक और उदाहरण देता हूं।
कि मान लो आज आपने एक कंपनी खड़ी की है और उस कंपनी में आपको 10 बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स आपको अपॉइंट करने हैं, आप किससे अपॉइंट करोगे? ऐसे इंसान को, ऐसे लोगों को, ऐसे रिश्तेदारों को जो लोग आलसी हैं, घर में 12 घंटा सोते हैं, या फिर ऐसे लोगों को आप हायर करोगे जो लोग मेहनती है, फोकस्ड है, डिसिप्लिन है, कमिटेड है। तो यहाँ पे आपको उन लोगों को ही आपको अपना रेफरल कोड देना है जिनके सपने हैं, जिनके डिजायर्स हैं, जो कमिटेड हैं, जो मेहनती है और आपके तरह हैं। आज आप ये प्रेजेंटेशन क्यों सुन रहे हैं? क्योंकि आपके डिजायर से आपके सपने आपको पूरे करने हैं। आप एथिकल पर्सन हैं, तो आपको आपके तरह जो लोग हैं वो आपको ढूंढने हैं। मैं आपको एक और चीज बताता हूं, गलती से भी आपके लेवल वन के लिए आप अपने सोशल मीडिया में, व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, ट्विटर पे, यहाँ पे, वहां पे गलती से भी अपना रेफरल कोड नहीं देना। आपका रेफरल कोड देने का डिसीजन ये आपके पास ही होना चाहिए, आप लोगों के पास ये डिसीजन नहीं देना। मेरे प्यारे दोस्तों, यहाँ पे जो एम्पायर आप खड़ा करने वाले हो, यहाँ से जो इनकम आने वाली है वो लाइफ टाइम की इनकम है। अभी यहाँ पे मैं आपको छोटा सा उदाहरण देता हूं कि आपकी इनकम कितनी हो सकती है। कि ये जो ग्यारह लाख ग्यारह हजार एक सौ दस का जो एम्पायर जो खड़ा होने वाला है, मैं आपको एक कंजर्वेटिव अप्रोच ले रहा हूं कि मान लो हर इंसान का महीने का खर्चा सिर्फ दस हजार का ही है, तो और दस हजार के ऊपर आपको एक एफिलिएट कमीशन पांच रुपए के हिसाब से मैं लेके चल रहा हूं। मैं बहुत ही कम बता रहा हूं, पांच रुपए नहीं, आपको ज्यादा आता है, लेकिन मुझे आपको कम से बताना है। तो अगर आपको एक इंसान के ऊपर अगर आपको पांच रुपए आ रहा है तो ग्यारह लाख ग्यारह हजार एक सौ दस के ऊपर आपकी इनकम कितनी होने वाली है? पचपन lakh, fifty five lakh fifty five thousand five hundred fifty. और ये इनकम कैसी आएगी? क्या किसी को आप जोर जबरदस्ती कर रहे हो? यहाँ पे यहाँ पे कोई किसी को जोर जबरदस्ती नहीं कर रहा। हर महीने वो अपना बिजली का बिल, पानी का bill, telephone, internet, DTH, internet, grocery, अपना इंश्योरेंस का प्रीमियम, घर गाड़ी में पेट्रोल, अपना मोबाइल का रिचार्ज, पोस्टपेड, प्रीपेड, ये सारे जो मैंडेटरी ट्रांजैक्शन है, अपने बच्चों का जो स्कूल का जो फीस है जो ऑनलाइन पे करते हैं, ये सारे जो मैंडेटरी ट्रांजैक्शन है वो अपने CashBag के एप्लीकेशन से, CashBag के कार्ड से करेगा और इनकम आपको आने वाली है। That is the potential of this project. और यहां पे मैंने आपको सिर्फ महीने का ही बताया है, लेकिन हम साल में कम से कम चार से पांच बार हम शॉपिंग करते हैं। बच्चों का एनिवर्सरी, बच्चों का बर्थडे आ गया, भैया आपका एनिवर्सरी आ गया, या फिर नो दिवाली आ गया, दसरा, क्रिसमस, न्यू ईयर, सारे जो भी है, हम सारे त्योहारों में हम भर भर के ट्रांजेक्शन करते हैं। साल में एक बार अपने बच्चों के साथ, फैमिली के साथ हम घूमने जाते हैं। ये जो सारे जो ट्रांजेक्शन्स हैं, ये सारे ट्रांजेक्शन सारे लोग CashBag से करने वाले हैं। तो अभी आप सोचिए कि आपकी इनकम कितनी बड़ी होने वाली है।
मैं आपको एक और चीज बताना चाहता हूं कि आप अगर इस प्रोजेक्ट में, इस एम्पायर में आप अपनी इनकम को ऑप्टिमाइज कैसे कर सकते हैं, ये मैं आपको छोटी सी एक चार पांच स्ट्रेटेजीज में आपको बताने वाला हूं। और ये भी मैं आपको बताऊंगा कि आपकी मैंडेटरी ट्रांजेक्शन के ऊपर आपकी धीरे धीरे आपकी इनकम कैसे बढ़ सकती है। और ये इनकम को बताने के लिए let me quickly go to the next stage. CashBag ने जो CashBag का जो आई आई शॉपिंग है उसमें उन्होंने कुछ नो ऐसे कुछ प्रोडक्ट्स को लाके रखा है जो मैंडेटरी है। उसमें से एक मैंडेटरी प्रोडक्ट जिसका नाम मैंने रखा है कोहिनूर का डायमंड, जिसको हम कहते हैं पिक्यूलर सैनिटरी नैपकिन। अभी आप सब लोगों को मैं पूछना चाहूंगा कि आपके फैमिली में से या फिर आप ऐसे कोई है यहाँ पे फैमिली जो कहता है कि मेरे घर में सैनिटरी नैपकिन इस्तेमाल ही नहीं होता, ऐसा कोई है? Sanitary napkin is a mandatory, ये कोई लग्जरी प्रोडक्ट नहीं है, घर घर की कहानी है। और सैनिटरी प्रोडक्ट इतना मैंडेट प्रोडक्ट है कि आप कुछ भी काम कर रहे होगे, काम छोड़ोगे, लेकिन आप दुकान दौड़ोगे नैपकिन लेने के लिए। आज CashBag के जो आई आई शॉपिंग का जो पोर्टल है वहां पे एक ऐसा प्रोडक्ट आया है, वर्ल्ड क्लास प्रोडक्ट। इसका बढ़िया सा डेमो है, मुझे ज्यादा डिटेल में जाना नहीं है, लेकिन अगर आप डेमो अगर आपको देखना है यूट्यूब पे जाइए, आपके अपने जिसने भी आपको इनवाइट किया उनसे आप वो डेमो का वीडियो देखिए। World class product in terms of cost, in terms of quality, it is matchless. अब ये प्रोडक्ट आपको आता कितने में है? दो सौ सोलह रुपए का प्रोडक्ट है। आपको सेल्फ ट्रांजेक्शन इंसेंटिव आता है आठ रुपया दस पैसे, छह लेवल से आपकी इनकम होती है एट रुपीज फोर्टी पैसे। मतलब आपका टीम साइज जो ग्यारह लाख ग्यारह हजार एक सौ दस का जो आपका टीम साइज है, आपकी इनकम कितनी हो गई? Ninety three lakh thirty three thousand three hundred and twenty four. अभी ये एक महीने की इनकम है आपकी, एक महीने की इनकम है, क्योंकि सैनिटरी नैपकिन ये घर घर की कहानी है। अभी मेरे प्यारे दोस्तों, जितने भी प्रोस्पेक्ट जो मेरी बात सुन रही है या फिर पहली बार जो भी ये बात मेरे सुन रही है, मैं आपको एक छोटा सा कल्चर देना चाहता हूं जो हम फॉलो करते हैं हमारे CashBag में। मैं सब लोगों को कहता हूं कि भैया आपने CashBag को आपने डाउनलोड कर लिया, ठीक है, आपको पहला ट्रांजेक्शन आपको क्या करना है? पहला ट्रांजेक्शन क्या आप अपने फैमिली के नाम दे सकते हो क्या? ये नारा मुझे हर इंसान को देना है। इस नारे से आपको CashBag का प्रोजेक्ट आपको लेना है, क्योंकि अगर आप पहला ट्रांजेक्शन घर के घर के लक्ष्मी के नाम अगर करोगे, पहला ट्रांजेक्शन अगर अपने फैमिली के नाम करोगे तो लक्ष्मी आपके घर पे आनी आनी है। ये आपको, ये नारे से आपको आपका CashBag का एप्लीकेशन, आपको पहला ट्रांजेक्शन आपको करना है आपके फैमिली के नाम, और यही आपको, आपको फ्लो करना है आपके छह लेवल में, आपके एम्पायर में। पहला ट्रांजैक्शन घर के नाम, पहले ट्रांजैक्शन फैमिली के नाम, पहला ट्रांजैक्शन घर के लक्ष्मी के नाम। अगर आप ये डिसिप्लिन, ये अगर आप प्रोसेस अपने छह लेवल में डालते हैं तो क्या कोई रोक सकता है आपको 93 लाख बनाने से?
आप अपने छह लेवल के मुखिया हो, आप अपने छह लेवल के एम्पायर के, you are the king, you can make it, you can break it. आप जो डिसिप्लिन अपने छह लेवल में डालने वाले हो वो फ्लो होगा। जैसे कि हमेशा मैं एक एग्जांपल देता रहता हूं कि भैया आप अपने घर के मुखिया हो, आप जो डिसिप्लिन डालोगे अपने बच्चों में, अपने फैमिली फैमिली में, वो डिसिप्लिन होता है। उसी तरह आपके छह लेवल में आप जो डिसिप्लिन, जो प्रिंसिपल्स आप डालोगे वो फ्लो होगा। ये हो गया पहला स्ट्रेटेजी। अभी ये आपके ऊपर है, अगर आपको अच्छा लगा, हाँ यार सैनिटरी नैपकिन प्राइस बढ़िया है, इनकम बढ़िया है, इसको मैं, ये स्ट्रेटेजी को मैं लूंगा और अपने छह लेवल में इस स्ट्रेटेजी को मैं इंप्लीमेंट करूंगा, आपकी मर्जी, आपका भला होगा और आपके साथ आपके लोगों का भी भला होगा। या if you take it you are going to make it, if you if you don't take it you are going to break it, choice is yours. पहला। दूसरा, फास्टैग। अभी ये भी एक मैंडेटरी प्रोडक्ट है, लेकिन अभी मैंडेटरी प्रोडक्ट मेरे ख्याल से मैं, मुझे अभी ज्यादा इसके बारे में बताना नहीं है, लेकिन मैं आपको इसकी इनकम पोटेंशियल बताता हूं कि फास्टैग इज मैंडेटरी और ये कोई लग्जरी आइटम नहीं है। ये एज पर द गवर्नमेंट 15 दिसंबर से ये प्रोडक्ट मैंडेटरी हो चुका है। जिन लोगों के पास ऑटोमोबाइल है, जिन लोगों के पास फोर व्हीलर है, उन लोगों को फास्टैग का स्टिकर अपने गाड़ियों में लगाना जरूरी है, क्योंकि टोल गेट पे अगर आप जाओगे और टोल गेट पे अगर आपके पास फास्टैग का स्टिकर नहीं है तो आप जो भी आपका टोल गेट है आपको डबल देना पड़ेगा। अब ये मैंडेटरी प्रोडक्ट है आपके पास, ये प्रोडक्ट CashBag में आ चुका है। अभी आपको CashBag से कितने में मिलता है? ये फास्टैग का स्टिकर आपको आता है तीन सौ रुपए में, और आपको तीन सौ रुपए में आपका सेल्फ इनकम होता है पचास रुपया, और छह लेवल से आपकी आठ रुपए आपकी बनने वाली है। मतलब क्या कि आपके छह लेवल से eighty eight lakhs eighty eight thousand eight hundred eighty, this is the income which you are going to get it. Second strategy. Third, e Keros का लर्निंग एप्लीकेशन है जो आई आई शॉपिंग में आ चुका है। अभी ये ई केरोस का लर्निंग एप्लीकेशन के लिए हम नहीं जानते ना भैया हमारे छह लेवल में, आपके छह लेवल में कितने लोग हैं जिनके बच्चे एलकेजी से लेकर फिफ्थ स्टैंडर्ड तक पढ़ते हैं, हम नहीं जानते हैं। लेकिन यहाँ पे मैं आपको छोटा सा उदाहरण देता हूं, सिर्फ वन परसेंट का मैंने आपको उदाहरण दिया है कि अगर आपके छह लेवल में अगर दस हजार लोग, okay, I am just taking one percent, okay, अगर वन परसेंट लोग आपके ग्यारह लाख ग्यारह हजार एक सौ दस में सिर्फ दस हजार लोगों ने अगर ई केरोस का लर्निंग ऐप अगर लेते हैं तो आपकी इनकम कितनी होगी? ये आपको आती है पांच हजार में। अब ये प्राइस को अगर क्वालिटी कॉस्ट अगर आप कंपेयर करोगे, जितने भी मार्केट में प्रोडक्ट है, इट इज मैचलेस. मुझे इसके बारे में ज्यादा डिटेल जाना नहीं है, इसका हम अलग से सेशन करते हैं। अगर किसी को यहाँ पे जो भी बातें सुन रहे हैं, अगर आपको इसमें एक्सपर्टीज लेना है, अगर आप चाहते हैं कि नहीं भैया मेरा तो यंग जनरेशन है और मेरे पास बहुत से लोग पहचानते हैं जिन लोगों के बच्चे नो पहली कक्षा से लेकर पांचवी कक्षा में पढ़ते हैं और ये लर्निंग ऐप वो लेंगे, तो अगर आपको जानना है, डिटेल जानना है, तो आप मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर अपने स्पॉन्सर से आप बातचीत कर सकते हैं। अभी इसमें आपका सेलर इनकम कितना होगा, एक one thousand, self transaction incentive one thirty two और छह लेवल से एक सौ बत्तीस। अगर आपके टीम में अगर दस हजार लोगों ने भी अगर ये प्रोडक्ट लेते हैं तो आपका प्रॉफिट होने वाला है तेरह लाख बीस हजार साल का, और एक साल का नहीं पांच साल का। क्यों? क्योंकि ये मंथ, ये, ये ईयरली सब्सक्रिप्शन के साथ आता है। This is another product. एक और product which is the ultimate, वो बताने से पहले मैं आप सब लोगों को पूछना चाहता हूं कि आप में से कितने लोग हैं जिन लोगों के पास ऑटोमोबाइल का इंश्योरेंस ही नहीं है। मेरे प्यारे दोस्तों, ऑटोमोबाइल का इंश्योरेंस कोई लग्जरी प्रोडक्ट नहीं है। अभी ऑटोमोबाइल का इंश्योरेंस हर इंसान के लाइफस्टाइल के ऊपर होता है। जिसकी जो लाइफस्टाइल है उसके, उस लाइफस्टाइल के मुताबिक उसका ऑटोमोबाइल जो, जो भी कार जो भी होता है। यहाँ पे हम क्या करते हैं, अभी तक हम क्या करते आए हैं, हमारा ऑटोमोबाइल का जो भी इंश्योरेंस होता है या तो हम अपने दोस्त से लेते हैं क्योंकि वो एजेंट है, या तो अगर हमें ऑनलाइन की आदत है हम ऑनलाइन से अपना पॉलिसी निकालते हैं। लेकिन मुझे एक बात बताइए, आप भले आप किसी को अपने अपने दोस्त से लीजिए या फिर आप ऑनलाइन अपना पॉलिसी पे कर रहे हैं, क्या आपको कोई कमीशन, कोई इंसेंटिव आता है क्या? जीरो। आज तलक हमने जितने भी हमारे गाड़ियों के पॉलिसीज निकाले हैं उसके ऊपर हमें नो क्लेम बोनस के अलावा हमें कुछ भी नहीं आया है। मॉनेटरी बेनिफिट कर रहा हूं, अपने हाथ में कैश कुछ भी नहीं आया। लेकिन आज के बाद अपना व्हीकल का ऑटोमोबाइल का इंश्योरेंस किसी के पास निकालना नहीं, आपको खुद को निकालना है। क्यों? क्योंकि CashBag का टाई अप हो चुका है प्रोबस इंश्योरेंस के साथ, जो बहुत बड़ा इंश्योरेंस का ब्रोकर है पूरे भारत में। और आपको करना क्या है, वेरी सिंपल, आपको कोई आईआरडी का एग्जाम भी देना नहीं है, आपको सिर्फ एक चीज करना है, आपको CashBag का जो मास्टर आईडी है उस मास्टर आईडी से आपको प्रोबस इंश्योरेंस के वेबसाइट पे जाना है, लॉगिन होके आपका इंश्योरेंस आपको वहां पे निकालना है। और जब भी आप इंश्योरेंस निकालोगे आपको नया निकालना है, क्योंकि पुराना इंश्योरेंस को आपको रिन्यू नहीं करना है। अगर आपने पुराना इंश्योरेंस को अगर आप रिन्यू करते हो तो पुराना इंश्योरेंस को, इंश्योरेंस का जो जो एजेंट है उसको पैसा चला जाता है, आपको नहीं मिलेगा। तो पहली बार जब भी आप प्रोबस से निकाल रहे हो CashBag से, आपको हमेशा नया पॉलिसी निकालना है। अभी इसमें आपका बेनिफिट क्या है? CashBag कहता है कि जो भी एफिलिएट कमीशन हमें ओडी वैल्यू के ऊपर आने वाला, ओडी का जो प्रीमियम होता है, ओनर डैमेज का प्रीमियम जो होता है, उसके ऊपर जो भी एफिलिएट कमीशन CashBag को आएगा उसमें से 80% जो बटने वाला है उस 80 टक्के में 40 टक्का आपका सेल्फ इनकम होने वाला है। अब यहाँ पे मैंने एक छोटा सा उदाहरण दिया और ये छोटा सा उदाहरण मैंने बहुत ही कंजर्वेटिव लिया है। मैं पहला बहुत बड़ा फिगर लेता था, लेकिन मैं छोटा एकदम काट छाट के मैं बोल रहा हूं कि आपका जो ओडी का जो प्रीमियम है वो सिर्फ ढाई हजार, दो हजार पांच सौ, मतलब फोर व्हीलर और टू व्हीलर दोनों को मिला के मैं बोल रहा हूं।
दोनों को मिलाकर ढाई हजार का आपका प्रीमियम है और वो ढाई हजार के प्रीमियम के ऊपर आपका सेल्फ ट्रांजेक्शन इंसेंटिव आपका जो चालीस टका जो बनने वाला है, क्योंकि मैं आपको यहाँ पे एग्जांपल मैंने दिया है ट्वेंटी परसेंट से, मतलब ढाई हजार का जो आपका ओडी वैल्यू है उसके ऊपर CashBag को जो ट्वेंटी परसेंट आया है, उस बीस टक्के में जो ट्वेंटी एटी का रेशियो से जो अस्सी टका जो बटने वाला है, उस अस्सी टक्के में मैं आपको बोल रहा हूँ चालीस टका मैंने निकाल के एक सौ साठ रुपए मैंने निकाला है कैलकुलेशन में, ठीक है। तो आपको एक सौ साठ रुपए आपको आ गया इनकम। अभी छह लेवल से आपको आठ टक्का आने वाला है, मतलब आपके ग्यारह लाख ग्यारह हजार एक सौ दस लोगों के पास या तो टू टू व्हीलर होने वाला या तो फोर व्हीलर होने वाला, वो खुद अपना इंश्योरेंस वो खुद निकालने वाले हैं, क्योंकि आप जैसा आप अपना खुद के लिए इंश्योरेंस निकाल रहे हैं अपने ऑटोमोबाइल का, उसी तरह आपके टीम लोग भी वो अपना इंश्योरेंस को खुद निकालेंगे। वो जैसे ही अपना इंश्योरेंस निकालेंगे उनके ओडी वाले के ऊपर उनकी भी इनकम उनको आने वाली है, लेकिन आपके हर लेवल से आपको एट परसेंट आपको आपके छह लेवल से आने वाला। तो यहाँ पे मैंने एट परसेंट निकाला है उन्नीस रुपए, तो उन्नीस रुपए के हिसाब से अगर आप ग्यारह लाख ग्यारह हजार एक सौ दस को अगर आप मल्टीप्लाई करते हो तो आपकी इनकम होने वाली है दो करोड़ ग्यारह लाख ग्यारह हजार नब्बे। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर ये इतनी काट छाट के मैंने इतनी छोटी सी मैंने इनकम ओडी के प्रीमियम के ऊपर मैंने आपको इनकम बताई है, ये इनकम इतनी बड़ी है और ये इनकम आपको हर साल आएगी, क्योंकि हर साल आप इंश्योरेंस प्रीमियम को आप रिन्यू करते हैं और हर साल आपका कॉन्स्टेंट नहीं होगा, क्योंकि जैसे लोगों की लाइफस्टाइल बढ़ेगी वो गाड़ी बेचेंगे, नई गाड़ी लेंगे। तो जब नई गाड़ी लेंगे तो जो जो, जो प्रीमियम होता है वो प्रीमियम का ओडी वैल्यू हंड्रेड परसेंट होता है, क्योंकि जैसे जैसे हमारी तरक्की होती है हम गाड़ी भी तो बदलते हैं, हम मोपेड से हम स्कूटर में आ जाते हैं, स्कूटर से बाइक में आ जाते हैं, बाइक में फिर हम सीसी बदलते जाते हैं, सौ सीसी हो गया, दो सौ, ढाई सौ, पांच सौ, हजार सीसी हो गया। हम फोर व्हीलर से हम छोटी गाड़ी से लेकर हैचबैक से लेकर हम सिडान में आ जाते हैं, सिडान से हम एसयूवी में चले जाते हैं। जैसी जैसी लोगों की लाइफस्टाइल बेहतर होती जाती है, हमारे एक्सपेंडिचर बढ़ते जाते हैं, उसी तरह आपका इंश्योरेंस का जो इनकम है वो सिर्फ बढ़ने वाला है, कम नहीं होगा। क्योंकि आज आप गाड़ी ले रहे हो, कल आपके बच्चे बड़े हो जाएंगे, वो बच्चे लोग को भी इंश्योरेंस CashBag से ही लेंगे, तो आपकी इनकम सिर्फ बढ़ने वाली है। यहाँ पे आपको लोगों को एजुकेशन देना जरूरी है कि आपको CashBag से आपको इंश्योरेंस क्यों लेना है, क्योंकि आप अगर इंश्योरेंस लोगे आपकी इनकम इतनी बढ़ने वाली है कि ये जो बाकी की जो इनकम मैं आपको बता रहा हूं ना, ये सारी इनकम आपकी एक पान के टपरी की तरह होने वाली है। That is the potential. अभी एक छोटा सा एक और मैं आपको एनालिसिस दे रहा हूं, ये ये स्क्रीन में आप देख रहे हो कि अगर आपने आपका सिर्फ दस हजार का अगर आप ट्रांजेक्शन करते हो तो आपके महीने की इनकम कितनी हो सकती है, अस्सी लाख।
पिकुलर नैपकिन के ऊपर 95 लैक्स। अगर आपका मोबाइल रिचार्ज आप करते हो, टॉप राइट हैंड साइड में आप टेबल देखिए, अगर आपके छह लेवल में सिर्फ 199 रुपीस का अगर कोई मोबाइल रिचार्ज करता है तो आपकी इनकम होने वाली है 1.3.3 लाख। अगर आप कोई ई केरोस का अगर आप आपके छह लेवल में अगर कोई इनकम कोई लेता है 14 लाख, ये मैं वन परसेंट के हिसाब से मैं बता रहा हूं आपको। फास्टैग का इनकम तीन सौ रुपए अगर अगर आपके छह लेवल में हर इंसान फास्टैग का स्टिकर लेगा, क्योंकि जैसी उसकी जिंदगी वो बेहतर करेगा भैया, वो फोर व्हीलर लेने वाला है, जैसा फोर व्हीलर लेगा फास्टैग का स्टिकर लेगा, फास्टैग का स्टिकर लेगा, आपकी इनकम बन गई। मतलब 88 लाख की इनकम आपकी कंफर्म है। उसी तरह प्रोबस इंश्योरेंस में 1 करोड़ 66 लाख की इनकम कंफर्म है। मैंने ये सारे चीजें मैं आपको यहाँ पे बता क्यों रहा हूं, क्योंकि this is mathematics कभी गलत नहीं होता, ये कैलकुलेशन करके हमने बताए हैं। या great, now very very important, ये जो भी इनकम मैं आपको बताया है मैंने, सवाल यहां पे ये आता है कि ये अगर पूरी इनकम आपको अगर चाहिए तो आपको आपके छह लेवल्स मैंडेटरी है, आपको काम करना है। ऐसे नहीं भी आपने CashBag का एप्लीकेशन डाउनलोड कर लिया और आप घर पे बैठे आप किसी को शेयर नहीं कर रहे हो। तो ये जो छह लेवल जो आपको पूरे करने हैं, ये छह लेवल कैसे पूरे होंगे भैया? मुझे तो बात करना नहीं आता है, मुझे सपोर्ट चाहिए, अगर सपोर्ट चाहिए तो कौन मुझे सपोर्ट करने वाले हैं, और ये छह लेवल हमें पूरे कैसे करने हैं? तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये पूरे छह लेवल को पूरे करने के लिए हमने एक स्ट्रैटेजी बनाई है, हमने कुछ प्रिंसिपल्स मैं आपको बताने वाला हूं। वो प्रिंसिपल्स को अगर आपने छह महीने अगर आपने फॉलो किया, छह साल नहीं, साठ साल नहीं, सिर्फ छह महीने आपको फॉलो करना है, अगर वो वो फॉलो करते हैं तो आपकी इनकम जो एक सीआर की जो इनकम हर महीने के जो टारगेट हमने दिए वो इनकम आपके होने वाली है। अभी ये दो प्रिंसिपल्स क्या है? Principle number one, loyal to cashback, मतलब आज के बाद जो भी ट्रांजैक्शंस आप करने वाले हो आपको सिर्फ CashBag से करना है। क्यों? क्योंकि जिस थाली में हम खाते हैं उस थाली में हमें छेद नहीं करना है। Number one principle. Number two principle, आज के बाद जो भी आप वेबिनार ऑनलाइन वेबिनार जो हम करते हैं, सवेरे हम करते हैं नौ से दस, यह हमारा ट्रेनिंग होता है जहां पे हम एप्लीकेशंस के बारे में, प्रोडक्ट के बारे में, स्ट्रेटेजीज के बारे में, बेस्ट प्रैक्टिस शेयरिंग, प्रोस्पेक्टिंग कैसे करना है, लोगों को क्या बोलना है, ये सारी चीजें हम बताते हैं सवेरे नौ से दस और शाम को नौ से साढ़े दस ये हमारा सेशन होता है ऑनलाइन। ये आपको अटेंड करना है 180 डेज, ये है प्रिंसिपल नंबर टू। अगर ये दोनों चीजें अगर आप अटेंड करते हो for the next 180 days, mark my words, 180 days, छह साल नहीं, साठ साल नहीं, आपको ये दो प्रिंसिपल्स आपको सिर्फ 180 दिन करना है। अगर आप ये अटेंड करते हो आप क्या पाने वाले हो?
What are you going to achieve? Number one, you're going to achieve financial freedom in the next six to 12 months. और ऐसा फाइनेंशियल फ्रीडम कि जब आप खर्चा करोगे तो आपको ये सोचने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि भैया आपके बैंक में कितना पैसा है। That is called financial freedom. Time freedom, आपको जहां चाहिए जो चाहिए छह महीने के बाद ना आपको प्रोस्पेक्टिंग करना है, छह महीने के बाद ना आपको ये वेबिनार अटेंड करना है, आप यहां से रिटायर होने वाले हो। कंप्लीट टाइम फ्रीडम आपको मिलेगा, लेकिन आपको छह महीना आपको डिसिप्लिन से आपको नो ये जो हम कह रहे हैं दो प्रिंसिपल वो आपको करना है। पैसिव इनकम, आज जो भी जितने भी लोग हैं, पैसिव इनकम मतलब क्या, अगर आप नहीं काम करोगे तभी भी आपकी इनकम आनी चाहिए। मुझे एक बात बताइए, आप ग्यारह लाख ग्यारह हजार एक सौ दस का एम्पायर खड़ा करने वाले हो, उस एम्पायर में जो भी कुछ भी होगा, क्या वो अपना महीने का बिजली का बिल, पानी का बिल, टेलीफोन, डीटीएच, इंटरनेट, ग्रोसरी और अपना मोबाइल रिचार्ज क्या वो छोड़ेगा? उसको आपको रिमाइंडर करने की जरूरत नहीं पड़ी, क्योंकि ये मैंडेटरी ट्रांजैक्शन है। वो जब ये करेगा आपकी पैसिव इनकम बनने वाली है और लाइफ टाइम, और आपके जाने के बाद आपके नेक्स्ट जनरेशन को इनकम पास होने को। और सबसे सबसे अहम चीज कि CashBag में जो पैसा आप बनाने वाले हो वो अच्छा पैसा है, खुशी का पैसा है और दुआओं के पैसे हैं, क्योंकि आप CashBag से जो पैसा कमाने वाले हो वो आप किसी के जेब से निकाल के नहीं कमाओगे, किसी को टोपी नहीं लगाने वाले हो, आप लोगों के नो लोगों के जेब में पैसे डाल के आप कमाने वाले हो। It's going to be a blessed wealth and that is the beauty of this project, that's the beauty of this application कि आप जब भी पैसा खर्चा करोगे आपको ऐसा नहीं लगेगा यार ये पैसे मैंने कमाए गलत तरह से कमाए। ये पैसे आप जब खर्चा करोगे आपको इतनी खुशी होगी, क्योंकि आप जानते हो कि ये पैसे खुशी के पैसे, ये दुआओं के पैसे, ये आपके मेहनत से आपने कमाए हैं, बल्कि किसी को झूठ बोल के आपने कमाए नहीं। या very very important. Now hundred percent effort with ten percent result, very simple. मैं एक, आपको एक कंजर्वेटिव अप्रोच ले रहा हूं। आज जो भी मैंने आपको बताया है, आप कह रहे हो कि ठीक है सर, आप हंड्रेड परसेंट एफर्ट बोल रहे हो, आप दो प्रिंसिपल्स हमको दे रहे हैं, हम आने वाले छह महीने हम CashBag में लॉयल रहने वाले हैं और हम हंड्रेड परसेंट सवेरे और शाम का अटेंड हम सेमिनार अटेंड करेंगे। मैं आपको एक बहुत ही कंजर्वेटिव अप्रोच दे रहा हूं कि आपने ये छह महीना अटेंड किया, आपने छह महीना अटेंड किया, हंड्रेड परसेंट आपने एफर्ट डाला विद प्रॉपर डिसिप्लिन, आपने कमिटमेंट के साथ विद प्रॉपर डिसिप्लिन आपने छह महीना आपने एफर्ट डाला हंड्रेड परसेंट, लेकिन मैं आपको कह रहा हूं कि आपको सिर्फ टेन परसेंट रिजल्ट ही आया, टेन परसेंट रिजल्ट ही आया है। मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर आपका टेन परसेंट रिजल्ट आता है तो हम देखते हैं कि आपको CashBag में आपकी इनकम कितनी हो सकती है।
टीम साइज लेते हैं वन लाख, आपका ग्यारह लाख ग्यारह हजार एक सौ दस का दस टक्का हो जाता है एक लाख। एक लाख के ऊपर हर महीने वो लोग कम से कम दस हजार का ट्रांजेक्शन करेंगे, आपकी इनकम होने वाली है पांच लाख। पिक्यूलर सैनिटरी नैपकिन ये लोग अपने फैमिली के लिए खरीदने वाले हैं, वहां से आपको आठ लाख चालीस हजार और ई के रोज से एक लाख बत्तीस। ये मैंने आपको सिर्फ छोटा ही इनकम बताया है, लेकिन अगर ये पूरा इनकम को अगर आप टैली करते हो तो हर महीने सिर्फ टेन परसेंट रिजल्ट के ऊपर आपकी पंद्रह से लेकर बीस लाख की आपकी इनकम बनने वाली है। मुझे एक बात बताइए, आज पंद्रह से बीस लाख की इनकम किसी भी इंडस्ट्री में कमाने के लिए आपको कितने साल जाते हैं? बीस से पच्चीस साल भी अगर आप काम करोगे तो पंद्रह से बीस लाख की इनकम आप नहीं कमा पाओगे। लेकिन जो प्रिंसिपल्स मैं आपको दे रहा हूं, छह से आठ महीने अगर ये प्रिंसिपल्स अगर आपने फॉलो किए तो पंद्रह से बीस लाख की इनकम आपकी हो सकती है। Think about it. मुझे आगे कुछ नहीं बोलना है, आप उसको इमेजिन करिए कि आपको करना है नहीं करना है, क्या आप छह महीने का आप रिस्क उठा सकते हो क्या? और रिस्क मतलब क्या? सिर्फ आपका समय का, आप बैंकरप्ट नहीं होने वाले हो, आपका सिर्फ समय, और भी समय कितना, सवेरे एक घंटा और शाम का एक डेढ़ घंटा आपको देना है। उस सवेरे के एक घंटे में आपको क्या करना है उसकी पूरी तालीम हम आपको देंगे। You decide it. Now इसके अलावा काफी दूसरे इनकम आते हैं आपको CashBag में। दूसरा इनकम है कार्ड एक्टिवेशन इंसेंटिव, जो आपको CashBag कहता है कि भैया हर कार्ड आपके छह लेवल में जितने कार्ड एक्टिव होने वाले हैं हर कार्ड के ऊपर आपको चार रुपया मिलने वाला है। मतलब फोर्टी फोर लाख फोर्टी थाउजेंड की आपकी इनकम कंफर्म है। अभी आपको तय करना है कि ये जो इनकम आपको चाहिए, आपको छह महीने में चाहिए, बारह महीने में चाहिए, दो साल में चाहिए, पांच साल में चाहिए, आप तय करिए, क्योंकि आपके डिसिप्लिन, आपके कमिटमेंट, आपके भूख के ऊपर है कि आप कितना जल्दी आप इसको कंप्लीट करने वाले हो। That is one. Another thing, आपका जो भी रुपे कार्ड जो आने वाला है, उस रुपे कार्ड से आपके छह लेवल में जो भी ट्रांजेक्शन होने वाले उसके ऊपर आपको इनकम आने वाली है। क्यूआर कोड अपकमिंग है, मैं उसके बारे में ज्यादा बात नहीं करूंगा मैं। इसके अलावा डायरेक्टर क्लब, ये कुछ सीरियस लोगों के लिए, जैसे आप नो फोर्थ लेवल पे जाते हैं और फोर्थ लेवल पे जैसे आपका नाइन्टी परसेंट लोगों के पास कार्ड होता है, आप डायरेक्टर क्लब में क्वालिफाई होते हो और वहां से आपकी अलग इनकम आती है। चेयरमैन क्लब फिफ्थ लेवल पे, फिफ्थ लेवल पे जैसे आपका एक लाख का टीम साइज हो जाता है, उसमें सेवेंटी फाइव परसेंट लोगों के पास CashBag का कार्ड होता है, आप चेयरमैन क्लब में क्वालिफाई हो जाते हैं और वहां से आपकी अलग इनकम आती है। आपको कंपनी के टर्नओवर के ऊपर आपको अलग से रॉयल्टी आएगी। एंड the ultimate CashBag society club, CashBag कहता है कि अगर आप सिक्स लेवल पे आते हो और सिक्स लेवल में 50% लोगों के पास आपका कार्ड आता है, आप क्वालिफाई होते हो एक विला का विच इज वर्थ 2 करोड़। मेरे प्यारे दोस्तों, हर इंसान का सपना होता है कि जब वो अपना करियर शुरू करता है कि अपना घर, भले आपके फैम, आपके पेरेंट्स से या फिर आपके दादा से परदादा से उन्होंने घर आपको आया है, लेकिन हर इंसान का बोलता है कि मैं अपना घर कब खड़ा करूंगा। CashBag से आपको 1 लाख, 10 लाख, 20 लाख का घर नहीं, आपको 2 करोड़ का विला आपको आने वाला है। लेकिन एक ही कंडीशन है यहाँ पे कि ये विला उन लोगों को मिलने वाला है पहले, जो पहले 100 लोगों को मिलने वाला है जो ये क्राइटेरिया पूरा करता है। तो अगर आपका सपना, आपका डिसिप्लिन है, then I would say this villa is for you. और इस विला के लिए अगर आपको काम करना है, हम सारे लीडर्स आपके साथ हैं। नाउ इसके अलावा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मैं आपको बता दूं कि आपको CashBag क्यों करना है और CashBag एक्चुअली है क्या, क्योंकि काफी लोग कहते हैं कि सर ये, ये सिर्फ एप्लीकेशन है, लेकिन एप्लीकेशन के अलावा ये क्या है। तो मैं, मैं आपको बता दूं कि सिर्फ ये एक एप्लीकेशन नहीं है, लेकिन ये बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है सारे एप्लीकेशंस के लिए। आज मैं आपको बताऊं कि अगर आप प्ले स्टोर पे जाते हो या फिर ऐप स्टोर पे जाते हो, सैकड़ों एप्लीकेशंस होते हैं, लेकिन कितने एप्लीकेशन के बारे में आप जानते हो? ऐसा नहीं है कि वो एप्लीकेशंस अच्छे नहीं है, सारे एप्लीकेशंस अच्छे हैं, लेकिन उनको उतना विजिबिलिटी नहीं आता क्योंकि उनके पास कोई ब्रांड नहीं है, उनके पास कोई फंडिंग नहीं है, उनके पास कोई इन्वेस्टमेंट नहीं है। तो ऐसे मामले में क्या होता है, वो एप्लीकेशन अगर अच्छा होता है तो कोई दूसरा बिजनेसमैन, कोई दूसरी कंपनी उसको एक्वायर करती है। CashBag कहता है आपको कि भैया आपके पास एप्लीकेशन है, आपका पास बिजनेस है, एप्लीकेशन है, बढ़िया, आप हमारे, आपका एप्लीकेशन हमारे पास आइए, आपका बिजनेस अगर लेजिटिमेट है तो हम आपका एप्लीकेशन को हमारे CashBag के एप्लीकेशन में इंटीग्रेट करेंगे। जैसे ही वो इंटीग्रेट हो गया, आज जितने भी एप्लीकेशन, जितने भी लोग हैं हमारे CashBag में, वो सारे लोगों में आपका एप्लीकेशन एक मिनट में चला जाएगा और आगे चल के करोड़ों लोग CashBag के एप्लीकेशन को डाउनलोड करने, और इसका मतलब क्या कि आपका एप्लीकेशन करोड़ों लोगों के स्मार्टफोन में जाने वाला है। मेरे प्यारे दोस्तों, किसी को भी जाके पूछना कि अगर करोड़ों लोगों के एप्लीकेशन फोन में अगर जाना है तो मार्केटिंग कॉस्ट कितना लगेगा। That is the beauty of this platform, क्योंकि CashBag के एप्लीकेशन के वजह से इतने एप्लीकेशन लोगों का भला होने वाला, क्योंकि absolutely with zero marketing cost उन लोगों को पेनिट्रेट, वो पेनिट्रेट कर पाएंगे सारे स्मार्टफोन में। क्यों? क्योंकि आगे चलकर ई कॉमर्स का प्लेटफॉर्म घर घर की कहानी होगी, ये गांव गांव तक जाने वाली ई कॉमर्स का प्लेटफॉर्म।
ये अगर आपने अगर CashBag एप्लीकेशन से अगर आप, आप अपना एप्लीकेशन अगर इंटीग्रेट करते हैं तो ये लेके चलिए कि आपका एप्लीकेशन भी करोड़ों लोगों के फोन में जाने वाला है, नंबर वन। नंबर टू, कि आपको CashBag का एप्लीकेशन क्यों लेना है, आपको CashBag में क्यों काम करना है, क्योंकि बहुत ही successful person mister Warren Buffett का एक, एक सेंटेंस है, वो कहते हैं कि if you don't find a way to make money while you sleep you will work until you die. मतलब आपको एक ऐसा जरिया ढूंढना पड़ेगा जो आप रात को सो, सोएँगे तब आप एक, एक ऐसा जरिया जिससे आपकी इनकम जनरेट हो। आप सो रहे हैं, आप सो रहे होंगे फिर भी आपकी इनकम जनरेट होना चाहिए। आपको CashBag इसलिए करना है क्योंकि एक समय के बाद आपको कोई प्रोस्पेक्टिंग नहीं करना है, एक समय के बाद आपको कोई वेबिनार भी अटेंड नहीं करना है, आपको सिर्फ CashBag का एप्लीकेशन इस्तेमाल करना है अपने जिंदगी में। ये सिर्फ करने से आपकी इनकम लाइफ टाइम की होने वाली है। आप सोते रहेंगे, कोई अपने फैमिली के साथ कहीं होटल जाएगा, अपने फैमिली के साथ कहीं गैदरिंग करेगा, अपने फैमिली के साथ कहीं ट्रैवल कर रहा है, कोई, कोई टोल, टोल गेट से पास हो रहा है, फास्टैग से फास्टैग ले रहा है, अपने आप से फास्टैग ले रहा है, कोई ट्रैवल कर रहा है, फ्लाइट टिकट बुक कर रहा है, बस टिकट बुक कर रहा है, ट्रेन टिकट बुक कर रहा है, आप घर पे सो रहे हो, आपकी इनकम बन रही है। सवेरे आप उठोगे, CashBag एप्लीकेशन ओपन करोगे, ट्रिंग, आपका कमीशन आएगा। आप बोलेंगे ये कहां से आ गया? क्योंकि कोई ना कोई कहीं ना कहीं ट्रैवल कर रहा है। आप बिल्कुल नहीं जानते हो कि आपके ग्यारह लाख ग्यारह हजार एक सौ दस जो आपका एम्पायर खड़ा होने वाला, कौन कहां पे किस चीज का ट्रांजेक्शन कर रहे हैं, आपको कोई आइडिया नहीं है। किसी की शादी आ रही है, शादी में दो तीन लाख का सोना गहना खरीद लिया, आपको कोई अंदाजा ही नहीं है भैया किसने कितने कौन से ट्रांजेक्शन कर रहे हैं। That is called passive income. आपको CashBag क्यों करना है? It's a one time investment of your time. एक बार आपको इन्वेस्ट करना है आपके टाइम को CashBag में और आपको लाइफ टाइम की इनकम आप कमाने वाले, इसलिए आपको CashBag करना है। आपको CashBag क्यों करना है? Because of the changing business model. अगर आज देखोगे आप जितने भी हमारे भारत में जो भी नए नए बिजनेस मॉडल आए हैं, सारे बिजनेस मॉडल ई कॉमर्स के प्लेटफॉर्म के ऊपर है। और ई कॉमर्स के प्लेटफॉर्म के ऊपर जितने भी आज आप स्क्रीन में ये जो जितने भी नाम दिख रहे हैं, किसी का कोई प्रोडक्ट नहीं है, लेकिन सारे कंपनियां बिलियन डॉलर की कंपनियां हैं। उसमें हमारा CashBag भी बिलियन डॉलर की कंपनी होने वाली है। आज हम स्टार्टअप पे हैं, लेकिन आगे चल के हम we are going to become a billion dollar company. क्यों? क्योंकि हमारा भी कोई प्रोडक्ट नहीं है। और हम कहते हैं ना कि भैया सक्सेसफुल कंपनियों को फॉलो करिए, ये सारे कंपनियां कामयाब हैं तो हम भी कामयाब होने वाले हैं। क्यों? हम कामयाब लोगों के पदचिन्ह पे चल रहे हैं। आपको CashBag क्यों करना है? अगर ये स्टैटिस्टिक्स अगर आप देखोगे, इंडिया डिजिटल होने वाला है। अगर आप लोग देखोगे 2015 से लेकर 2020 तक आप लोगों की संख्या देखो कॉलम नंबर वन में, मोबाइल फोन यूजर्स देखिए, 2020 में 1200 मिलियन इंटरनेट यूजर्स देखिए, 22 2020 650 स्मार्टफोन की यूजर्स की संख्या देखिए। ये सिर्फ हर अलग अलग तरह के रिसर्चर्स के नंबर्स हैं, लेकिन ये नंबर सिर्फ बढ़ने वाली, ये सिर्फ फोरकास्ट है। मैं कह रहा हूं कि ये फोरकास्ट को अब हमारी ना, हमारा भारत सुपरसीड करेगा। आपको CashBag क्यों करना है? क्योंकि अगर आज आप CashBag, जो भी आप दूसरे कंपनी, जो स्टार्टअप कंपनीज होती हैं, और स्टार्टअप कंपनियां इनिशियली आप कोई फोरकास्ट नहीं कर सकते, आप अनुमान ही नहीं लगा सकते। लेकिन यहाँ पे जितनी भी स्टार्टअप कंपनी की मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूं, जो जो कंपनियां शुरू हुई थी उस कंपनी की आज 2019 में आप टर्नओवर देखिए। CashBag हरे पट्टे में मैं आपको दिखा रहा हूं। CashBag की शुरुआत हुई है 24 मार्च 2019 और उसी साल, पिछले साल हमारा 8 करोड़ का टर्नओवर हुआ था एक पहले ही साल में स्टार्टअप कंपनी के बावजूद। तो आप सोच लीजिए कि आने वाले तीन से पांच सालों में, तीन से पांच सालों में हमारा टर्नओवर किस हिसाब से बढ़ेगा, उस टर्नओवर के ऊपर हमारी इनकम और हम सब लोगों की इनकम कितनी बड़ी होने वाली है, ये आप तय करिए। आपको CashBag क्यों करना है, ये एक छोटा सा गूगल का सर्वे है, ये नंबर्स आप देखिए। By 2025 India is going to be a 1 trillion market of digital transaction 2025 में। आपको CashBag क्यों करना है? क्योंकि अगर आपने, अगर आप डेटा का अगर आप एग्जांपल लेता हूं मैं यहाँ पे, India is the cheapest country in the whole world. Internet का कनेक्शन सबसे चीपेस्ट है। क्यों आपको CashBag करना है? Because if any business if you want to do, सारे बिजनेसेस में या तो रिस्क होता है या तो नो रिस्क होता है, लेकिन जितना जिस बिजनेस में ज्यादा रिस्क होता है उतनी उसकी इनकम हाई होती है, और अगर लो रिस्क होता है तो लो इनकम होती है। लेकिन अगर जीरो रिस्क होगा तो आप जो समझ रहे हो सही है, लेकिन यहाँ पे मैं आपको डेफिनेशन चेंज कर रहा हूं। यहाँ पे होता है high income and that is what why you need to do cashback, because of zero risk and high income. आपको CashBag क्यों करना है? Because of safety for your family. आपको CashBag क्यों करना है? Because of security for your wealth. मैं आपको कह रहा हूं, मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं। आपको सेफ्टी का मतलब क्या है? आज अगर आप अपने बच्चे हैं, हमारे बच्चे के लिए हम हम पॉकेट मनी देते हैं, अपनी फैमिली को हम कैश मनी देते हैं, अपने जेब में रख के कहीं जाते हैं, पैसे घूम जाते हैं। आपके बच्चों को आप पॉकेट मनी देते हो, वो पॉकेट मनी वो बच्चा आप कहाँ पे खर्चा कर रहा है आपको नहीं पता, आपको टेंशन है। आप बोलते हो, बच्चों को बोलते हो भैया क्या किया आपने पैसे का, आपका बच्चा जवाब नहीं देता है। आप कहीं ट्रैवल कर रहे हो, ट्रैवल में भैया पैसे जेब में है, सेफ्टी नहीं है। मैं आपको कह रहा हूं आपके बच्चों को पॉकेट मनी मत दो, CashBag का कार्ड दो। CashBag का कार्ड आप दोगे, पैसे खत्म हो गए, आप लोड कर सकते हो। आपको आपके बच्चों को पूछने की जरूरत नहीं है कि भैया वो पैसे कहाँ पे खर्चा कर रहा है। आप अपने मोबाइल पे देख सकते हो कि वो उस कार्ड से क्या ट्रांजेक्शन कर रहा है।
बच्चे का पैसा खत्म हो गया, एक मिनट के अंदर आप पैसा लोड कर सकते हो, आपका बच्चा कभी कैशलेस नहीं होगा, मतलब कभी नो बिना पैसा नहीं रहे, मतलब हमेशा उसके पास पैसे रहेंगे in in terms of card. आपकी फैमिली की सेफ्टी, सिक्योरिटी। आज अगर आप देखोगे जो भी हमारे डेबिट कार्ड है, इतनी फ्रॉड्स हो रहे हैं, चीटिंग हो रही है, कैश भी आप एटीएम से किसने कैश आपका विड्रॉ कर लिया है, सिक्योरिटी नहीं है आपके बैंक अकाउंट का। आज इनफैक्ट इवन आरबीआई कहती है बैंकों को कह रही है भैया प्रीपेड कार्ड इश्यू करो, क्यों? क्योंकि प्रीपेड कार्ड में कोई कैश विड्रॉ नहीं कर सकता एटीएम में। हमारे CashBag के कार्ड से सिक्योरिटी क्या है? क्योंकि आप कार्ड में पैसे लोड करते हो और फिर ट्रांजेक्शन करते हो। आपके कार्ड से, हमारे CashBag के कार्ड से आप कोई पैसा विड्रॉ नहीं कर सकता किसी एटीएम कार्ड, किसी एटीएम के मशीन से। सिक्योरिटी आ गई। आपका कार्ड अगर अगर कहीं स्टोल भी हो जाता है, तुरंत आप अपने एप्लीकेशन में अपना कार्ड को ब्लॉक कर सकते हो। लेकिन अगर चोर, अगर चोरी भी हो जाता है तो कितने पैसे जाएंगे? जो अपने कार्ड में उतना ही, आपका डेबिट कार्ड में जो पैसा वो तो नहीं जाएगा। हमें सिक्योरिटी का रीजन यह है कि जो हम ट्रांजेक्शन करने वाले उतना ही तो पैसा हमें लोड करना है। That's the reason why you need to do cashback and why you should have cashback in your life, why you need to be, आपको CashBag इन क्यों होना है, that is what is the reason. Very very important. ये सेशन के पहले मैं इस सेशन के अंत में मैं हमेशा तीन सवाल करता हूं। पहला, पहला सवाल है कि क्या आप चाहते हो कि हमारा भारत डिजिटल इंडिया हो? क्योंकि डिजिटल इंडिया अगर हम होते हैं तो हमारी इकोनॉमी स्ट्रेंथन होगी, हमारी जीडीपी स्ट्रेंथन होगी, we will be the number one economy in the world. और अगर आप डिजिटल इंडिया का अगर आप इनिशिएटिव देखते हो कि आज हमारे भारत में डिजिटल इंडिया के लिए हमारा भारत रुपे कार्ड को प्रमोट कर रहा है। क्यों कर रहा है रुपे कार्ड को प्रमोट? क्योंकि हमें डिजिटल जाना है। सब लोग अगर रुपे कार्ड अगर, अगर इस्तेमाल करेंगे तो हमारी इकोनॉमी स्ट्रेंथन होगी। क्यों? क्योंकि RuPay card is Indian gateway. यहां तक कि हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर भी कहते हैं प्लीज यूज रुपे कार्ड, क्योंकि अगर आप रुपे कार्ड से अगर आप कोई भी ट्रांजेक्शन करते हैं तो गेटवे के जो चार्जेस है वो हमारे भारत में रहेंगे, जिससे इंफ्रास्ट्रक्चर, टेक्नोलॉजी, हमारे जीडीपी को, हमारी इकोनॉमी को नो मदद होगी। तो मैं कह रहा हूं कि जो कार्ड आपको CashBag से आता है वो रुपे कार्ड है। इसका मतलब क्या, हम हमारे इंडियन इकोनॉमी को, इंडियन गवर्नमेंट को हम सपोर्ट कर रहे हैं। यहाँ पे मैं एक छोटा सा उदाहरण आपको देता हूं कि आज हम रुपे कार्ड इस्तेमाल कर रहे हैं हमारे CashBag में। आने वाले एक साल में हम एक करोड़ का कम्युनिटी बनाने वाले हैं और एक करोड़ लोग अगर सिर्फ दस हजार का ट्रांजेक्शन रुपे कार्ड से करते हैं तो what kind of a revenue we are going to generate to our Indian economy. Make yourself proud that you are a cash bagging, क्योंकि हम हमारे इंडियन इकोनॉमी को हम कंट्रीब्यूट करने वाले, every individual is going to contribute.
Second, the biggest economy, आप चाहते हो that India should be the biggest economy in the world, then you have to do CashBag. क्या आप चाहते हो क्या India be the biggest GDP in the world, then you should do CashBag. Yeah, if your answer is this, then I would say no, welcome to CashBag family. Thank you so much friends for giving your valuable time. यहाँ पे मैंने स्केड्यूल भी आपको दिया है। ये स्केड्यूल पूरे जो ऑनलाइन के जो वेबिनार हम, हमारे जो होते हैं वो वेबिनार का पूरा स्केड्यूल है। आप ये टाइमिंग पे आप वेबिनार पे अपने घर के कंफर्ट पे आप ज्वाइन हो सकते हैं and you can enjoy the, uh, the you know uh, the success story of of every individual. Okay, thank you so much and uh, you have a blessed day.